दोस्तों, आज आप सुनने जा रहे हैं सुरेंद्र मोहन पाठक का एक बहुत ही रोचक उपन्यास 12 सवाल। सुरेंद्र मोहन पाठक किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। पल्प फिक्शन के बहुत ही जाने माने राइटर हैं और उनका लिखने का अपना एक अलग स्टाइल है जो कि थोड़ा कॉमिक है और सस्पेंस और थ्रिल तो उसमें कूट कूट कर भरा होता ही है। और कहानी शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के वीडियो में आप सुनेंगे इस नॉवल का पहला भाग। तो आइए बिना देर किए कहानी शुरू करते हैं। अध्याय 1। अरे ये तो मनोहर है। विकास गुप्ता ने उसी पल होटल शाहजहां के शानदार रेस्टोरेंट नूरजहां में शबनम के साथ कदम रखा था। उसकी बात सुनकर वो ठिठक गया। अपना खलीफा? हाँ वही तो। कहाँ है? शबनम ने बार की तरफ एक गुप्त संकेत किया। विकास गुप्ता ने उधर नजरें उठाईं तो पाया कि मनोहर लाल वाकई वहां एक स्टूल पर जमा हुआ था और अपनी ही उम्र के एक आदमी से घुट घुट कर बातें कर रहा था। उसने शबनम से कहा, तुम टेबल पर पहुंचो, मैं लेकर आता हूं खलीफा की खबर। शबनम ने हाँ में सिर हिलाया और चुपचाप एक टेबल की तरफ बढ़ गई। विकास गुप्ता करीब 30 साल का लंबा ऊंचा कद्दावर आदमी था और फिल्मी हीरो जैसा खूबसूरत था। वो हर समय काफ़ी सज धज कर रहता था और इसीलिए लोग अक्सर उसे किसी कुलीन घर का चिराग समझ लेते थे। हकीकत में वो कितने कुलीन घर का और कितना रोशन चिराग था, ये तो देश के अलग अलग नगरों में बिखरे उसके शिकार ही ज़्यादा बेहतर जानते थे, जो उसकी धोखाधड़ी और ठगी के जाल में फंसकर बर्बाद हो चुके थे। राजनगर संयोग से ही उन शहरों में से एक था जहां की पुलिस के पास उसके खिलाफ धोखाधड़ी और ठगी का कोई मामला दर्ज नहीं था। वो एक पेशेवर ठग था, यानी कॉनमैन। यही उसकी रोजी रोटी का जरिया था और उसकी कामयाबी में सबसे बड़ा हाथ था उसके आकर्षक व्यक्तित्व का, उसकी अक्ल और उसके दिमाग का। और उसके सामने बार काउंटर पर जो आदमी बैठा था, यानी मनोहर लाल, वो ठगी और धोखाधड़ी के मामले में उससे भी 10 हाथ आगे था। वो अपने आप को JNS Chauhan, retired colonel, Garhwal regiment कहलवाना ज़्यादा पसंद करता था। असल में तो विकास गुप्ता, मनोहर लाल और शबनम तीनों एक ही थैली के चट्टे बट्टे थे। कुछ दिन पहले तक ही शबनम मनोहर लाल की चेली थी, लेकिन हाल ही में उन तीनों की ही मेहरबानी से विशालगढ़ में फैले ठगी के बड़े व्यापक घोटालों के दौरान वो विकास गुप्ता के काफ़ी करीब आ गई थी और उसने मनोहर लाल से अपनी सालों पुरानी जुगलबंदी तोड़ ली थी। अब वो पूरी तरह से विकास गुप्ता की ही होकर रह गई थी।
विकास गुप्ता मनोहर लाल के पीछे जाकर खड़ा हो गया और उसकी बातें सुनने लगा। वो अपने सामने मौजूद दूसरे आदमी से कह रहा था, आप डॉक्टर हैं तो मैं भी कोई निपट गंवार नहीं हूँ। फौज से रिटायर्ड कर्नल हूँ। मैं सिर्फ जिस्मानी ही नहीं, दिमागी जंग भी लड़ सकता हूँ। सामने मौजूद डॉक्टर ने कहा, हाँ तो मैंने कब इनकार किया? मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जिस काम के लिए आप मुझे पहले ही चेतावनी दे देंगे कि वो काम मुझे नहीं करना है, वो भला मैं क्यों करूँगा, और वो भी फौरन, सिर्फ 5 मिनट के अंदर। ऐसा हो ही नहीं सकता। 5 भी नहीं, आपके लिए सिर्फ 3 मिनट का टाइम है, मनोहर लाल ने कहा। मैं हरगिज़ ऐसा नहीं करूँगा, डॉक्टर ने कहा। अजी आप ज़रूर करेंगे, इसी बात की तो शर्त है। क्या शर्त है, ज़रा फिर से दोहराइए। दोहराता हूँ। बारमैन, गवाह के तौर पर तुम भी सुनो। डॉक्टर साहब और मेरे बीच ये शर्त लगी है कि आने वाले 3 मिनटों में इनको काला नहीं बोलना है। अगर अगले 3 मिनटों में ये शब्द इनकी जुबान से निकला तो ये हार जाएंगे और मैं जीत जाऊंगा, और अगर इन्होंने ये शब्द नहीं बोला तो फिर ये जीत जाएंगे। समझ गए? जी हाँ कर्नल साहब, समझ गया, बारमैन ने कहा। और जो हारेगा वो 2 round Johnnie Walker Black Label की कीमत अदा करेगा। ठीक है? बिल्कुल ठीक है, डॉक्टर ने भी मुस्कुराते हुए कहा। अजी आप चाहे 20 पैक की शर्त लगाइए, चाहे 200 पैक की लगाइए, काला शब्द अगले 3 मिनटों में तो क्या, आज की पूरी तारीख में भी मेरी जुबान से नहीं निकलने वाला है। अरे पूरा दिन छोड़िए डॉक्टर, मैं अभी 3 मिनटों में ही निकलवा लूँगा, मनोहर लाल पूरे इत्मीनान से बोला। अच्छा, मैं भी तो देखूं ज़रा, डॉक्टर ने कहा। ठीक है, ये बताइए डॉक्टर, हमारे बीच कौन सी विस्की की शर्त लगी है? जॉनी वॉकर गुलाबी लेबल की। मैं आपकी बातों में आने वाला नहीं हूं कर्नल साहब। अच्छा, भारत का प्रधानमंत्री कौन है? राजीव गांधी। मेरी पैंट का रंग क्या है? मनोहर लाल ने अपनी काली पैंट को छूते हुए कहा। सफ़ेद। डॉक्टर भी मुस्कुराते हुए बोला। मैं फौज में क्या हूँ? कर्नल। मारुति कार कौन से रंग में नहीं आती? बैंगनी रंग में नहीं आती। अब मनोहर लाल के चेहरे पर ऐसे भाव दिखाई देने लगे जैसे उसकी एक न चल रही हो और वो हारने वाला हो। लेकिन उस वक्त वहां मौजूद दर्शकों में से सिर्फ विकास गुप्ता जानता था कि वो उस महाहरामी ठग शिरोमणि मनोहर लाल का सिर्फ एक नाटक था। उसने अपना अगला सवाल किया, भारत के राष्ट्रपति का क्या नाम है? वेंकटरामन। भारत की राजधानी क्या है? दिल्ली। भारत के राष्ट्रीय ध्वज को क्या कहते हैं? तिरंगा। उसमें कितने रंग हैं? 3। कौन कौन से? केसरिया, सफेद और हरा। देखा, वो मारा, मनोहर लाल एक विजेता के से स्वर में बोला। मैंने कहा था ना कि मैं 3 मिनट में आपसे हरा कहलवा दूंगा। मैंने कहलवा दिया और मैं शर्त जीत गया।
डॉक्टर आवेशपूर्ण स्वर में बोला, अरे वाह, खाम का हरा कब कहा था आपने? आपने तो काला कहा था। तो लो, मैंने वो भी कहलवा दिया। और अभी तो 3 मिनट पूरे होने में 40 सेकंड बाकी हैं। डॉक्टर हड़बड़ाए स्वर में बोला, अरे लेकिन मैंने बोला थोड़ी, वो तो मैं आपको करेक्ट कर रहा था। आपने जो भी किया, लेकिन हमारे बीच शर्त ये थी कि अगले 3 मिनटों में आपकी जुबान से काला शब्द ना निकले, और वो निकल गया। तो बताइए कौन जीता? डॉक्टर ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन फिर चुप रह गया। मनोहर लाल ने विजयी स्वर में बारमैन से कहा, हाँ तो बारमैन, मेरे दोनों ड्रिंक्स डॉक्टर साहब की तरफ से। डॉक्टर ने बड़े ही खिसियाए भाव से सहमति में सिर हिला दिया। तभी पीछे से विकास ने कहा, और तीसरा मेरी तरफ से। मनोहर तुरंत पीछे घूमा और उसकी नज़रें विकास गुप्ता की नज़रों से टकराईं। उसकी आंखें चौड़ी हो गईं। कैसे हो खलीफा? विकास गुप्ता ने धीरे से कहा। अबे चुप कर, कर्नल बोल, कर्नल। कैसे हैं कर्नल साहब? फाइन my boy, तुम कैसे हो? Fine sir, thanks for asking. अकेले हो क्या? मनोहर लाल ने धीरे से पूछा। नहीं, आपकी चेली भी है। अरे मेरी चेली तो वो कभी थी, अब तो तेरी है। चेली भी और बाकी सब कुछ भी। है कहाँ वो? उधर टेबल पर, मिलोगे? मनोहर थोड़ा हिचकिचाया। क्या हुआ, डर गए? विकास ने कहा। अबे पागल हुआ है क्या? अपने हाथों खेली खाई कबूतरी से डरूंगा मैं? तो फिर चलो। हाँ हाँ चलो। दोनों बार से हटकर आगे बढ़ गए। मनोहर लाल उम्र में करीब 55 साल का होगा। गठीला बदन, चाक चौबंद जिस्म, 6 फुट लंबा कद, तनी हुई मूछें और एकदम रौबदार चेहरा। ये अलग बात थी कि वो फौज में कभी मामूली सिपाही तक नहीं रहा था। ठगों की दुनिया में मनोहर लाल का बड़ा नाम था। अपने धंधे का वो कितना बड़ा उस्ताद था, इसका अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता था कि जितनी विकास गुप्ता की कुल जमा उम्र थी, उतने साल तो वो उस धंधे में गुजार चुका था। सैकड़ों लोगों को अपनी ठगी का शिकार वो अब तक बना चुका था, लेकिन आज तक एक बार भी पकड़ा नहीं गया था। उसके विपरीत विकास गुप्ता कम से कम 17 बार गिरफ्तार हो चुका था, लेकिन गनीमत ये थी कि जेल की हवा खाने से वो हर बार बच गया था। उसके खिलाफ जो केस होते थे उनमें से कुछ कोर्ट में दाखिल नहीं हो पाए थे और कभी लैक ऑफ एविडेंस की वजह से कोर्ट ने उसे बरी कर दिया था। रास्ते में विकास ने उससे पूछा, कितने की थूक लगाई डॉक्टर को? अरे सिर्फ 200 रुपये की। स्कॉच विस्की यहाँ पर बाकी बड़े शहरों के मुकाबले में सस्ती है। बाज नहीं आओगे तुम। अरे प्रैक्टिस बनी रहनी चाहिए बरखुरदार। हाँ, फालतू में खाली प्रैक्टिस प्रैक्टिस में बेचारे को 200 रुपये की थूक लगा दी तुमने। वैसे एक बात तो है, घिसा खूब पट्ठे को तुमने। तुझे भी घिस के दिखाऊं? अरे जाने दो खलीफा, मैं तो पहले से ही घिसा घिसाया हूं। तो कोई छोटी मोटी शर्त लगा ले प्रैक्टिस के लिए। हार गया तो समझ लेना उस्ताद को उस्तादी दे दी।
कैसी बातें करते हो खलीफा, कुत्ता कुत्ते को काटता क्या अच्छा लगेगा? मनोहर लाल जोर से हंस दिया। तब तक वे लोग टेबल तक पहुंच गए, जहां पर शबनम बैठी सिगरेट के कश लगा रही थी। शबनम आयु में करीब 27 साल की थी। उसके बाल कटे हुए थे और उसने अपने चेहरे पर बड़े सलीके का मेकअप किया हुआ था। उस समय उसने आसमानी रंग की शिफॉन की साड़ी पहनी थी। साड़ी उसे काफ़ी पसंद थी और वो अक्सर उसी में दिखाई पड़ती थी। जब विकास और मनोहर लाल बैठ गए तो विकास ने ड्रिंक्स का ऑर्डर दिया। कैसे हो डैडी? शबनम बोली। मैं तो ठीक हूँ, एकदम फर्स्ट क्लास। तू बता कैसी है? ठीक हूँ। इस बागड़ बिल्ले की शागिर्दी रास आ रही है? मैं इसका नहीं, ये मेरा शागिर्द है। चाहो तो पूछ के देख लो। मनोहर ने विकास की तरफ देखा और विकास ने हाँ में सिर हिलाया। बेटा तब तो तू गया काम से, मनोहर ने ठंडी सांस भरते हुए कहा। शादी की क्या? नहीं, अभी तो नहीं, शबनम ने जवाब दिया। क्यों? रोकड़े का अड़ंगा है बॉस। क्या मतलब? दरअसल मैं चाहती हूँ कि शादी धूमधाम से हो और धूमधाम के लिए हमें एक खास रोकड़ा चाहिए। 70,000 रुपया मेरा, जो तुम्हारे पास है। मनोहर लाल चौंका। क्या कह रही है तू? विशालगढ़ में काटजू को जो 1,40,000 रुपए की थूक तुमने लगाई थी, उसमें मैं 50-50 की पार्टनर थी। भूल गए डैडी? बिल्कुल नहीं भूला। अगर भूला होता तो जैसे मैंने अपनी चिट्ठी के साथ तुझे 17,500 रुपये भिजवाए थे, वैसे ही 70,000 भी भिजवा देता। तो फिर भिजवाए क्यों नहीं डैडी? क्योंकि शब्बो रानी, उस पर तेरा हक नहीं बनता। तू मेरी पार्टनर रही नहीं, तूने तो मुझे छोड़कर इस जमूरे का हाथ थाम लिया। तो फिर रुपये किस बात के? क्या पोपी, एक नंबर की कुत्ती चीज है तू। कैसे नहीं रही मैं तेरी पार्टनर? काटजू का बकरा भूनने के लिए जो 100 कदम उठाने थे, उनमें से 99 मैंने तेरे साथ उठाए थे कि नहीं? हाँ उठाए थे। तो फिर हार जीत तो आखिरी कदम में होती है, और वो आखिरी कदम मैंने अकेले तेरी मदद के बिना उठाया था। लेकिन जो बाकी 99 कदमों की बैकग्राउंड ना होती तो वो 100वां कदम क्या उठा पाते तुम पॉपी? तभी वेटर ड्रिंक्स ले आया। उसके जाने तक तीनों खामोश बैठे रहे। फिर शबनम ने कहा, हाँ तो मैं कह रही थी। मनोहर उसकी बात काट कर बोला, क्या शब्बो, तू सच्ची मुच्ची उन 70,000 रुपयों के लिए मरी जा रही है? मरी नहीं जा रही, लेकिन मुझे ये मंजूर नहीं कि कोई मुझे यूं चूना लगाए, चाहे वो मेरा उस्ताद ही क्यों ना हो। तू इतनी झगड़ालू, इतनी लड़ाकी पहले तो नहीं थी। मनोहर लाल ने विस्की का एक घूंट भरते हुए कहा, अबे विक्की तू भी तो कुछ बोल। अब मैं क्या बोलूं गुरु चेली के बीच में, विकास ने कहा। हाँ साले, तेरी बोलती तो लगता है मेरी इस चेली ने पक्की बंद कर दी हुई है।
शबनम ने बीच में दखल देते हुए कहा, अरे भाई ये सब छोड़ो, बात मेरे 70,000 रुपये के हिस्से की हो रही थी, बोलो देते हो कि नहीं? इतनी आसानी से तो नहीं दूंगा। तो फिर कैसे दोगे? चलो एक शर्त हो जाए। शर्त? कैसी शर्त? कोई ऐसी शर्त जिसमें हम दोनों अपनी अपनी ठगी के बेहतरीन कारनामे दिखा सकें। ऐसी कोई शर्त है तुम्हारे जहन में? अभी अभी आई है, बोलो तो बताऊं। हाँ बताओ। क्यों ना हम दोनों एक ही आदमी को अपनी ठगी का शिकार बनाएं? क्या मतलब? शबनम और विकास दोनों ने एक साथ सवाल किया। मतलब ये कि एक ही बकरे को दो बार जिबह करें। अब जो आदमी एक बार ठगा जा चुका होगा उसे हाथ की हाथ दोबारा ठगना नामुमकिन नहीं तो मुश्किल तो ज़रूर होगा। तो मेरा प्रस्ताव ये है कि हम एक कॉमन बकरा चुनते हैं, पहले उसे मैं ठगूंगा और फिर उसी बकरे को हाथ की हाथ अगर तुम भी ठगने में कामयाब हो गए तो मैं खुशी खुशी वो 70,000 रुपये शबनम को दे दूंगा, जिस पर मैं उसका हक भी नहीं मानता हूँ। हक भी नहीं मानता हूँ, फालतू की बात, शबनम ने मुंह बिचकाते हुए कहा। तू यूं समझ ले शब्बो रानी कि ये तेरे और तेरे होने वाले शौहर के लिए मेरा चैलेंज है, खुला चैलेंज। विकास जोश भरे स्वर में बोला। खलीफा, मुझे तुम्हारा चैलेंज मंजूर है। शबनम थोड़ा हिचकिचाते हुए बोली, मंजूर तो मुझे भी है, लेकिन बकरे पर पहला वार तुम क्यों करोगे, हम क्यों नहीं? क्योंकि इम्तिहान तुम्हारा है, मेरा नहीं। शबनम ने मुंह बिचकाते हुए कहा, यानी किसी को पहले ठगने का आसान काम तुम करोगे और दोबारा ठगने का मुश्किल काम हम करेंगे। बहुत ही कुत्ती चीज है तू खलीफा। वो तो मैं हूं, और तुझसे बेहतर इस बात को और कौन जानेगा भला, आखिर इतने साल मेरी शागिर्दी में रही है। विकास ने बीच में टोका, और फिर भी गुरु तुम्हें इसका साथ छूट जाने का जरा भी अफसोस नहीं हुआ। शबनम ने मुझे पहले ही कहा था कि जैसे ही वो तुमसे अलग होगी 24 घंटे के अंदर अंदर तुम अपने लिए नई चेली ढूंढ लोगे। मनोहर ने बड़े ही धूर्त भाव से मुस्कुराते हुए कहा, 24 घंटे में तो मैं ऐसा नहीं कर पाया था। अच्छा, 15 मिनट ज्यादा लग गए थे? विकास ने व्यंग्य से कहा। अरे कहाँ, 12 घंटे ज्यादा लगे, 36 घंटों में अंजाम दे पाया था मैं इस काम को। अच्छा ये तो बताओ वो है कौन? शबनम ने कहा। अभी आती ही होगी, असल में मैं उसी के इंतजार में यहाँ बैठा हूँ। कौन है ये तो बताओ, कोई लोकल ब्यूटी है? लोकल भी है और ब्यूटी भी है। करती क्या है? पहले एक सरकारी हॉस्पिटल में नर्स का काम करती थी, अब जो मैं कहता हूँ वो करती है। मुबारक हो, शबनम ने बड़े ही व्यंग्य से कहा। और अब अगर तुम्हारा आशिकी का ये न्यूज़ बुलेटिन पूरा हो गया हो तो धंधे की बात करें। वो बकरा कहाँ है जिसको हम दोनों ने बारी बारी से ठगना है? अरे आ जाएगा बकरा, चिंता क्यों करती है? मनोहर ने लापरवाही से कहा। कहाँ से आ जाएगा? इतना बड़ा शहर है, कहीं से भी आ जाएगा। यानी पहले से कोई बकरा तुम्हारी नज़र में नहीं था?
विकास ने पूछा। अबे पागल है, पहले से कैसे होता? मुझे क्या सपना आया था कि तुम यूं अचानक मुझे यहाँ मिल जाओगे और हमारे बीच 70,000 रुपये का झगड़ा होगा और फिर उसके बाद हम शर्त लगाएंगे? अच्छा अच्छा ठीक है, ये बताओ यहाँ राजनगर में कब से हो? विकास ने पूछा। विशालगढ़ से सीधा यहीं आया था, यानी काफ़ी दिन हो गए। हाँ, और तुम लोग कब आए यहाँ? हम तो आज ही आए हैं। और यहाँ आने की वजह जान सकता हूँ? मनोहर लाल ने पूछा। विकास ने अपने ग्लास से घूंट भरते हुए कहा, यहाँ आने की वजह बड़ी अजीब सी है खलीफा, और अनोखी भी। मैंने शायद पहले कभी तुम्हें बताया हो कि मैं 10 साल की उम्र में घर से भाग गया था, इसलिए मुझे अपने रिश्तेदारों वगैरह के बारे में कोई ज़्यादा खबर नहीं थी। अपने ननिहाल के बारे में तो ख़ास तौर से मैं ये समझता था कि वो सब मेरे माँ बाप की तरह मरखप चुके थे, लेकिन अब मुझे पता चला है कि मेरा एक मामा अभी चंद दिनों पहले तक जिंदा था। वो मेरी माँ से कई साल बड़ा था, यानी कि अब वो भी मर गया है। हाँ, और ना सिर्फ मर गया है बल्कि अपने पीछे करोड़ों की जायदाद छोड़कर मरा है, और उस सारी जायदाद का इकलौता वारिस मैं हूँ। हैं? मनोहर लाल भौचक्का सा होकर उसका मुंह देखने लगा। बिल्कुल यही हाल मेरा हुआ था खलीफा। ये बात सुनकर मैं तो खुद सन्नाटे में आ गया था। मेरे जैसे घर से भागे हुए और ठगी से पेट भरने वाले आदमी का कोई रिश्तेदार, और वो भी करोड़पति, और ऊपर से उसका इकलौता वारिस मैं। सच पूछो तो अभी भी मुझको यकीन नहीं हो रहा कि वाकई ऐसा कुछ हो रहा है। और इस बात के बारे में तुझे पता कैसे लगा विकास? मैंने अखबार में पढ़ा था। मेरे उस करोड़पति मामा के वकीलों ने अखबार में खास मेरे लिए एक विज्ञापन छपवाया था, जिस पर कि इत्तेफाक से ही मेरी नज़र पड़ गई थी, वरना मैं तो आधी बार अखबार पढ़ता ही नहीं हूँ। क्या लिखा था उस इश्तिहार में? मनोहर लाल ने पूछा। उसमें लिखा था कि दीवान दाऊ दयाल शुक्ला का भांजा विकास गुप्ता, जो कि इस वक्त करीब 30 साल का होगा और जिसके माता पिता का नाम कौशल्या गुप्ता और वीर बहादुर गुप्ता है, और जो उत्तर प्रदेश में बुलंदशहर के ईंटारोड़ी नामक इलाके का रहने वाला है, अगर इस विज्ञापन को पढ़े तो तुरंत अपने मामा दीवान दाऊदयाल शुक्ला के वकीलों की firm Bansal Bansal Jain and associates से संपर्क स्थापित करे, क्योंकि ये मरने वाले की करोड़ों की संपत्ति का मामला है। ओहो, यानी कि तुम इस करोड़ों की संपत्ति के वारिस बनने वाले हो? हाँ, हूं तो सही, लेकिन तब जबकि जिस विकास गुप्ता का जिक्र उस इश्तेहार में था वो मैं ही हूं, तो क्या वो कोई दूसरा भी हो सकता है? हो तो नहीं सकता, क्योंकि माँ बाप का नाम, शहर का नाम, यहाँ तक कि मोहल्ले का नाम, ये सभी कुछ मुझी से मैच करता है।
और इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ। और इतना सब होने के बाद भी 70,000 रुपये की मामूली सी रकम को जी का जंजाल बनाने पर आमादा हो, मनोहर लाल ने सड़े से स्वर में कहा। शबनम ने मुंह बिचकाते हुए कहा, पहली बात तो ये कि अभी करोड़ों की जायदाद इसके हाथ में आ नहीं गई है, और दूसरी बात, अगर वो आ भी जाए तो जो मेरा है वो तो मैं लेकर रहूंगी ही। मनोहर लाल हंसते हुए बोला, अच्छा ठीक है, आजकल रेस का सीज़न है, ऐसा करते हैं कल दिन में हम तीनों रेस कोर्स चलते हैं। वहाँ जो कोई भी आदमी हमको घोड़ों पर सबसे मोटा दाम लगाता हुआ मिलेगा, हम उसे ही अपना बकरा चुन लेंगे, चाहे वो कोई भी हो। विकास ने पूछा। हाँ, हमें उससे क्या होगा, तो पैसे वाला ही, उसकी बाकी जन्म कुंडली हम बाद में तैयार कर लेंगे। शबनम ने कुछ सोचते हुए कहा, लेकिन इस ठगी का कोई मिनिमम स्टैंडर्ड भी तो सेट होना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो ना कि तुम तो बकरे से हरफ मेम करने के लिए अठन्नी मांगो और फिर उसी को जेब में रखकर उसे हमारे हवाले कर दो कि तुम उसे ठग चुके हो। मनोहर आंखें तरेरते हुए बोला, अबे छोकरे, मस्खरी करता है अपने बाप से? नहीं, कोई मस्खरी नहीं उस्ताद, लेकिन कोई रकम तय करो कि कम से कम जितने की थूक तुम उसको लगाओगे। तू खुद ही तय कर लेना रकम। ठीक है, कम से कम 50,000 मंजूर है। और तुमने इतने की थूक उस बकरे को लगाई है, इसका सबूत भी देना होगा। हाँ हाँ जानता हूँ, मंजूर, लेकिन यही शर्त तुम्हारे ऊपर भी लागू होगी। हाँ वो तो है ही, विकास ने कहा। और तुम लोग भी पहले से मुंडे हुए बकरे को 50,000 के लिए फिर से मुंडोगे और मुझे पूरा सबूत दिखाओगे। हाँ पक्का। अच्छा ये बताओ, तुम दोनों ठहरे कहाँ हो? यहाँ हर्नबी रोड पर एक मिसेस सिम्पसन का गेस्ट हाउस है, वहीं पर मैंने अपने लिए कमरा लिया है। सिर्फ अपने लिए? हाँ उस्ताद, असल में शबनम ने कहा कि जब तक ये मामा की जायदाद का चक्कर सुलझ ना जाए तब तक हमें अलग अलग ही रहना चाहिए। तो ये कहाँ रह रही है? हर्नबी रोड पर ही एक दूसरा होटल है मयूर, फिलहाल शबनम उसमें रह रही है। ठीक, तो आगे का क्या प्रोग्राम है? आज तो पहुँचे ही हैं, आगे की आगे देखते हैं। तुम कहाँ रुके हो? मनोहर ने जवाब दिया, मैंने तो मुगल बाग में एक 2 कमरों का फ्लैट किराए पर ले लिया है। वहाँ पर मालवा हाउस करके एक इमारत है, उसी की दूसरी मंजिल पर मेरा फ्लैट है। वो नर्स भी वहाँ पर तुम्हारे साथ है? हाँ ऐसा ही समझ लो। ये लो, वो आ भी गई। विकास ने नजरें उठाकर देखा तो जीन्स पहने एक युवती उनकी तरफ आ रही थी। उम्र में विकास को वो 22-23 साल की लगी। उसके बाल भी शबनम की तरह कटे हुए थे, रंग गोरा था और नैन नक्श तीखे। अलबत्ता कद में वो शबनम से थोड़ी छोटी थी। बड़े ही मशीनी अंदाज से च्युइंगम चबाती हुई वो वहां आई। ये रुचिका है, रुचिका मदान, मनोहर ने उसका परिचय करवाया। और रुचिका डार्लिंग, ये दोनों कुंभ के मेले में बिछड़े मेरे नज़दीकी रिश्तेदार हैं जो आज यहाँ इत्तेफाक से मुझे मिल गए।
रिश्तेदार? विकास ने हैरानी से पूछा। अरे भाई, चोर चोर मौसेरे भाई होते हैं कि नहीं? सब लोग ठहाका मारकर हंस पड़े। ये विकास है और ये शबनम, मनोहर ने कहा। रुचिका भी एक खाली पड़ी कुर्सी पर बैठ गई और उसके बाद वो चंडाल चौकड़ी उस रात 2 बजे तक जमी रही। अगले रोज रेस कोर्स में मोटा बकरा तलाश करने में ठगों की इस टोली को कोई दिक्कत नहीं हुई। उन्होंने पहली ही रेस में एक आदमी को 20,000 रुपये लगाते देखा तो फौरन उसे बतौर बकरा चुन लिया। मामूली पूछताछ से उन्हें पता चला कि उस आदमी का नाम रोशनलाल मेहरा था और रेस का शौकीन होने के कारण वहां हर कोई उसे जानता था। ये 55 साल के करीब का खमीरे की तरह फूला हुआ आदमी था। उसकी क्लीन शेव्ड सूरत पर रईसी और अय्याशी की छाप स्पष्ट थी। वो एक सूट पहने था और टाई लगाए था। मनोहर लाल और शबनम को उस आदमी की विस्तृत जन्म कुंडली तैयार करने के लिए वहीं छोड़कर विकास गुप्ता खुद लिंक रोड की तरफ रवाना हो गया, जहां की बंसल बंसल जैन एंड एसोसिएट्स का ऑफिस था। रिसेप्शन पर पहुंचकर उसने कहा, मेरा नाम विकास गुप्ता है और मैं इस विज्ञापन के जवाब में यहाँ आया हूँ। इतना कहकर उसने रिसेप्शनिस्ट को वो अखबार दिखाया। वो मीठे स्वर में मुस्कुराते हुए बोली, ओ हाँ हाँ मिस्टर गुप्ता, आपने सुबह फ़ोन भी किया था, आप प्लीज़ 2 मिनट वेट कीजिए। फिर उसने मेज़ पर रखी एक घंटी बजाई। विकास ने उससे कहा, एक बात तो बताइए मिस, ये वकीलों की फर्म का ही ऑफिस है ना? गलती से मैं किसी फिल्म के सेट पर तो नहीं आ गया? रिसेप्शनिस्ट हंस पड़ी। सच कहता हूँ, ऐसा भव्य ऑफिस मैंने आज तक नहीं देखा, और वो भी किसी वकील का। मेरे मालिक शहर के सबसे बड़े, सबसे नामी वकील हैं सर। उनकी क्लाइंटेल एकदम टॉप क्लास होती है। ओह, और अपने क्लाइंट्स की तरह ही वो खुद भी टॉप के हो गए हैं। Yeah, you can say that. I can say something else too. जी कहिए। वकालत के साथ साथ इनका कोई साइड बिजनेस तो नहीं चलता? जैसे हर महीने 15 दिन में कोई एक पार्टनर एक खाली ब्रीफकेस लेकर दुबई जाता हो और भरा हुआ ब्रीफकेस लेकर वापस लौटता हो। आखिर किसी में भी एक सोया हुआ स्मगलर कभी भी जाग सकता है। ओह mister Gupta, don't be funny. क्या कह रही हैं miss? You don't like fun? I do, I do sir, but I don't mix business with pleasure. Very noble thought. तभी बजाई गई घंटे के जवाब में एक चपरासी वहां आ गया और रिसेप्शनिस्ट ने उसे कहा, मिस्टर गुप्ता को बड़े बंसल साहब के चेंबर में ले जाओ। चपरासी उसे पहले से भी ज़्यादा बड़े, ज़्यादा भव्य और ज़्यादा अच्छे ढंग से सजे हुए चेंबर में ले गया। वहां पर एक दूसरी रिसेप्शनिस्ट बैठी थी जो पहले वाली से भी ज़्यादा खूबसूरत थी। तशरीफ रखिए मिस्टर गुप्ता, मुझे सोना कहते हैं, उस लड़की ने कहा। बिल्कुल सही कहते हैं, एकदम खरा, 24 कैरेट। मिस्टर गुप्ता, जिस काम के लिए आप यहाँ आए हैं मेहरबानी करके उसी पर ध्यान दीजिए। आपको मालूम है कि मैं यहाँ किस काम के लिए आया हूँ? जी हाँ, आपकी कॉल सुबह मैंने ही सुनी थी। आपका कहना है कि आप हमारे क्लाइंट दिवंगत दाऊदयाल शुक्ला जी के भांजे विकास गुप्ता हैं। आपकी माता का नाम कौशल्या गुप्ता है और आपके पिता का नाम वीर बहादुर गुप्ता है और आप ईंटा रोड़ी बुलंदशहर के रहने वाले हैं। जी हाँ। क्या आप ये सारी बातें प्रूव कर सकते हैं? कौन सी बातें? यही कि आप वही विकास गुप्ता हैं जिनके ये पर्टिकुलर्स हैं। कैसे प्रूव करूं? अपना राशन कार्ड दिखाकर? जी हाँ, अगर हो सके तो। तो फिर सॉरी मैम, मैं ये सिद्ध नहीं कर सकता। आपको अपने मामा की याद है? मेरा मतलब अगर आपको दीवान दाऊदयाल शुक्ला की तस्वीर दिखाई जाए तो क्या आप उसे पहचान लेंगे? जी नहीं, मैंने अपने मामा के बारे में सिर्फ सुना ही है, कभी उनको देखा नहीं। कभी देखा भी होगा तो बहुत बचपन में, इसलिए मैं तस्वीर से उनको पहचान लेने का दावा नहीं कर सकता। लेकिन अपने माँ बाप की तस्वीर को पहचानने का दावा तो कर सकते हैं। उम्मीद तो है। मतलब उम्मीद तो है से आपका क्या मतलब है? दरअसल मिस, मैंने 20 साल से अपने माँ बाप की शक्ल नहीं देखी। आखिरी बार जब मैंने उनको देखा था तब मैं सिर्फ 10 साल का था। तो 10 साल कोई कम उम्र तो नहीं होती, और फिर माँ बाप कोई अड़ोसी पड़ोसी या राह चलते नहीं होते जिनको कोई आसानी से भूल जाए। ठीक कहा आपने, मैं कोशिश करूंगा, विकास ने कहा। सोना बड़े ही खुश्क स्वर में बोली, मैं आपको एक तस्वीर दिखाने जा रही हूँ, देखकर बताइए कि क्या वो आपके माता पिता की है या नहीं। जी दिखाइए। सोना ने अपने मेज़ की ड्रॉर से एक तस्वीर निकालकर उसके सामने रख दी। विकास ने गौर से उसे देखा और फिर ना में सिर हिला दिया। ये आपके माता पिता की तस्वीर नहीं है? जी नहीं। पक्की बात? जी हाँ, बिल्कुल पक्की। अच्छा, अब ज़रा इसे देखिए। विकास ने नई तस्वीर पर निगाह डाली और निस्संकोच बोला, जी हाँ, ये मेरे माता पिता की तस्वीर है। जब मैं घर से भागा था तब ये फ्रेम में जड़ी हुई हमारे बैठक की दीवार पर टंगी रहती थी। सोना ने एक आह सी भरी और दोनों तस्वीरें उठाकर वापस ड्रॉर में रख दी। फिर उसने कहा, अगर आप वाकई दीवान दाऊदयाल शुक्ला के भांजे हैं तो आपकी पीठ पर चवन्नी के आकार का एक काला निशान होना चाहिए। हाँ, वो तो है। तो ठीक है, दिखाइए। विकास ने अपना कोट और कमीज उतारी और उसकी तरफ पीठ करके खड़ा हो गया। सोना ने बड़े ही गौर से उसकी पीठ का मुआयना किया और फिर बोली, ठीक है, ढक लीजिए। अब ये बताइए कि आप कहते हैं कि आप 10 साल की उम्र में घर से भाग गए थे, किस लिए भागे थे आप? और मैं ये भी देख रही हूँ कि आप काफ़ी अच्छी इंग्लिश बोल लेते हैं, तो आपने ये इंग्लिश कहाँ से सीखी? दरअसल मैं घर से भागने के बाद एक अंग्रेज़ साहब के यहाँ नौकरी करने लगा था, बस वहीं सीख गया। लेकिन मैं आपको बता दूं सोना जी कि मुझे अंग्रेज़ी सिर्फ बोलनी आती है, लिखनी पढ़नी नहीं आती। ओह, समझी। तो अब ये बताइए कि मैं इस टेस्ट में पास हुआ या फेल? पास हुए। यानी कि आप मानती हैं कि मैं दाऊदयाल शुक्ला का भांजा हूँ? जी हाँ। बहुत बढ़िया। तो फिर देर किस बात की, माल पानी के दर्शन तो कराइए। इतनी आसानी से नहीं मिस्टर गुप्ता।
वो दौलत आप तभी हासिल कर सकेंगे जब आप अपने मामा की लगाई कुछ शर्तें पूरी करके दिखाएंगे। शर्तें? कैसी शर्तें? अभी सब पता चल जाएगा मिस्टर गुप्ता। आपने अपनी ज़िंदगी में अपने मामा की भले ही कोई खोज खबर ली हो या नहीं, लेकिन आपके मामा आपकी पूरी खोज खबर रखते थे। उदाहरण के लिए आपके मामा को ये पता था कि आप एक ठग हैं और भोले भाले लोगों को ठग कर अपनी रोजी रोटी चलाते हैं। ये सब क्या बकवास है? विकास थोड़ा गुस्से में बोला। ये सब बिल्कुल झूठ है। ये बात झूठ है कि आप ठग नहीं हैं? सोना ने हैरानी भरे स्वर में कहा। जी नहीं, मैं वो नहीं कह रहा। ये बात झूठ है कि मैं भोले लोगों को ठग कर अपनी रोटी रोजी चलाता हूँ। मैं ठग ज़रूर हूँ, लेकिन मेरे कुछ उसूल हैं। मैंने आज तक कभी किसी ऐसे आदमी को नहीं ठगा जिसकी ज़िंदगी मेरी वजह से परेशानी में पड़ गई हो। मैं हमेशा उन लोगों को ठगता हूँ जिन्होंने खुद दुनिया को ठग कर दौलत हासिल की है। ओहो, फिर तो आप बहुत ही नेक, बहुत ही भले आदमी हैं, सोना ने व्यंग्यपूर्ण स्वर में कहा। लेकिन जो भी हो, छोड़िए, हमें आपके धंधे से कुछ लेना देना नहीं है। तो फिर आपने उसका जिक्र ही क्यों किया सोना जी? वो इसलिए क्योंकि विरासत की जो शर्त है उसका ताल्लुक सीधे सीधे आपके धंधे से है। वो भला कैसे? उसके लिए आप ये चिट्ठी पढ़िए। सोना ने मेज़ की ड्रॉर से एक बंद लिफाफा निकालकर उसके सामने डाल दिया। विकास ने लिफाफा निकालकर उसे परखा। वो वकीलों की उस फर्म का नाम पता छपा हुआ लिफाफा था और उसके ऊपर उसका नाम टाइप किया गया था। लिफाफा खोलने पर उसमें से एक पत्र निकला जो फर्म के लेटर हेड पर छपा हुआ था। पत्र विकास के नाम था और उसके ऊपर साइन थे फर्म के मैनेजिंग पार्टनर कुबेर दत्त बंसल के। पत्र में लिखा था, डियर मिस्टर विकास गुप्ता, मुझे खेद है कि आपके हमारे ऑफिस में आने पर हालात से आपको वाकिफ़ कराने के लिए मैं या मेरा कोई पार्टनर खुद ऑफिस में मौजूद नहीं हो सके, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि मेरी सेक्रेटरी सोना इस काम को ठीक से अंजाम दे सकती है। जो पत्र आप अभी पढ़ रहे हैं उसके बारे में सोना को निर्देश हैं कि वो आपको उसी सूरत में वो पत्र दे जब इस बात की पूरी तसल्ली हो चुकी हो कि आप हमारे क्लाइंट दीवान दाऊदयाल शुक्ला के भांजे हैं। आपकी सूचना के लिए निवेदन है कि आपके मामा ने जो भी चल और अचल संपत्ति छोड़ी है वो कुल 6 करोड़ की है और आप उसके वारिस तभी बन सकते हैं जब आप उनके द्वारा लगाई गई शर्तों को पूरा करके दिखाएं। आपके मामा का वसीयत की शर्तों से संबंधित अंश यहाँ नीचे हम दे रहे हैं। मुझे बड़े दुखी मन से ये कबूल करना पड़ता है कि मेरा भांजा मुल्क के कानून से लुका-छिपी का खेल खेलने वाला एक ठग है। और भी दुख की बात यह है कि वो ठगी को अपना कोई ऐब, कोई नुक्स, कोई खामी नहीं मानता, बल्कि अपने आप को इस विद्या का उच्च कोटि का कलाकार मानता है। अगर ठगी होशियारी का ही पर्यायवाची है तो मैं अपने भांजे को चैलेंज करता हूँ कि वो मेरे 12 सवालों का जवाब दे। हर सवाल का जवाब देने के लिए उसे एक हफ्ते का वक्त दिया जाएगा।
एक भी सवाल का जवाब ना दे पाने की सूरत में या वक्त पर ना दे पाने की सूरत में उसको मेरी सारी चल अचल संपत्ति से बेदखल माना जाएगा और उस हालत में मेरे पार्टनर के बेटे लेख बहादुर तमंग को मेरा वारिस मान लिया जाएगा। तो डियर मिस्टर विकास गुप्ता, आपके मामा की वसीयत के इस अंश से आप समझ गए होंगे कि उनकी संपत्ति का वारिस बनना आपके लिए आसान काम नहीं है। सवाल ऐसे हैं कि उन सबका जवाब देने तक आपका जिंदा रह पाना भी संदिग्ध है, लेकिन आप कोई मामूली आदमी तो हैं नहीं, आप तो ठहरे ठग, और हमने सुना है कि ठग बड़े ही मायावी होते हैं। हो सकता है अपना कोई माया जाल फैलाकर आप सारे सवालों के जवाब देने में सफल हो जाएं। आपके मामा के निर्देशों के अनुसार आपको एक बार में सिर्फ एक ही सवाल बताया जाएगा, जिसका जवाब आपको एक हफ्ते के अंदर हमारे सामने पेश करना होगा। हाँ, अगर आप उससे पहले जवाब लेकर आना चाहें तो उसके लिए आपको पूरी आज़ादी होगी। पहला सवाल जिसका उत्तर आपको 7 दिनों के अंदर देना है वो ये है, मिसेज सानू माया तमंग कौन है? शुभकामनाओं सहित Bansal Bansal Jain and associates, Kuber Dutt Bansal, managing partner. Vikas ने पत्र को एक बार फिर से पढ़ा और फिर उसे वापस लिफाफे में बंद कर दिया। कोई सवाल आ रहे हैं आपके जहन में तो पूछ सकते हैं, सोना ने कहा। जी हाँ, एक बात मैं ज़रूर पूछना चाहूँगा। आपके यहाँ क्लाइंट को कोई चाय पानी पूछने का रिवाज नहीं है क्या? विकास ने बड़े ही मज़ेदार स्वर में कहा। बिल्कुल है, लेकिन मुझसे तो नहीं पूछा आपने। आप ही के भले के लिए नहीं पूछा, क्योंकि आपका टाइम इतना बेशकीमती जो है। अगर यहाँ एक मिनट भी बेकार करेंगे तो 6 करोड़ की रकम हाथों से निकल जाएगी। तो सीधे सीधे हिंदुस्तानी में आप ये कह रही हैं कि अब मैं यहाँ से दफ़ा हो जाऊं। जी हाँ, अगर आप चाहें तो यही बात मैं इंग्लिश में भी दोहरा सकती हूँ। तो यानी कि मैं चलूँ? वैसे तो यही ठीक रहेगा आपके लिए, लेकिन अगर दौड़ना चाहें तो हमारी तरफ से उसके लिए भी पूरी इजाज़त है। I wish you all the best. Thank you very much, कहकर विकास ने उससे हाथ मिलाया और मुस्कुराकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। सोना ने इस तरह से गहरी सांस ली जैसे किसी मुसीबत से पीछा छूटा हो, लेकिन दरवाजे के पास जाकर विकास रुक गया और वापस घूम कर आया। सोना जी, अब क्या है? दरअसल आपकी एक अमानत मेरे साथ चली जा रही थी, जरा मेहरबानी करके उसे वापस ले लीजिए। मेरी अमानत? ये इतना कहकर विकास ने बड़े ही यत्न से संभाल कर रखी गई एक अंगूठी सोना के सामने रख दी। अंगूठी पर नजर पड़ते ही सोना की आंखें चौड़ी हो गईं। उसने जल्दी से अपने दाएं हाथ की उस उंगली पर नजर डाली जिस उंगली में उस अंगूठी को होना चाहिए था। उसने मेज से सिर उठाकर ऊपर देखा। विकास ने बड़ी ही शरारत से उसे आंख मारी और मुस्कुराते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अध्याय 2। विकास फुटपाथ पर रुक गया। उसने एक दुकान की शो विंडो के शीशे में झांका।
वो शीशा ऐसे एंगल से लगा हुआ था कि उसे उसमें अपने पीछे का दृश्य साफ नजर आ रहा था। वो दुबला पतला टीबी का मरीज जैसा लगने वाला आदमी अभी भी उसके पीछे मौजूद था। असल में जब से वो वकीलों की फर्म के ऑफिस से बाहर निकला था तभी से ये आदमी उसके पीछे लगा हुआ था। कुछ कदम चलने के बाद विकास एकदम तेजी से वापस घूमा और पलक झपकते ही उसके एकदम नज़दीक पहुंच गया। उसका गिरेबान पकड़कर उसे झंझोड़ते हुए विकास ने कहा, क्या है बे, मेरे पीछे क्यों लगा है? अरे अरे, मेरा गिरेबान तो छोड़िए, पहले ये बता मेरे पीछे क्यों लगा है? बताता हूँ भाई, लेकिन गिरेबान तो छोड़ो। तू है कौन साले, जल्दी बोल। असल में मैं तो आपके पीछे बस आपसे बात करने के लिए आ रहा था। तो फिर की क्यों नहीं? मैंने सोचा जरा आप भीड़ भाड़ से आगे निकल लें तो बात करूं। क्या बात है बोल। वही बात जिसमें आपका फ़ायदा हो और मेरा भी। पहले ये बता कि तू है कौन? मेरा नाम दिलीप पांडे है और जहां अभी आप गए थे मैं वहां पे नौकरी करता हूँ। मतलब बंसल बंसल जैन एंड एसोसिएट्स के यहाँ पर? हाँ हाँ, मैं वहाँ पे टाइपिस्ट हूँ। अब आगे फूट, विकास ने कहा। ज़रा करीब आइए। पांडे करीब करीब फुसफुसाता हुआ बड़े ही रहस्यपूर्ण स्वर में बोला। विकास उसके और करीब सरक आया। पांडे ने कहा, असल में आपके मामा की वसीयत मैंने ही टाइप की थी। ऑफिस में आपके मामा की फाइल मैंने कई बार देखी है और मुझे ये भी पता है कि आज आपसे पहला सवाल क्या पूछा गया है। तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? आखिर तुम उस ऑफिस में काम करते हो। इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है सर, लेकिन इसके आगे जो है वो बड़ी बात है, और वो ये है कि मुझे आपके पहले सवाल का जवाब मालूम है। विकास ने हाथ में पकड़ा सिगरेट नीचे फेंक दिया और दिलचस्पी से उस आदमी को देखा। पांडे फिर से फुसफुसाया, मैं जानता हूं कि मिसेज सानू माया तमंग कौन है और वो कहाँ पाई जाती है। Very good. और इस काम के लिए तुम्हारी फीस क्या है मिस्टर दिलीप पांडे? जो भी आप खुशी से दे दें। मेरी मंशा तो बस चार पैसे हासिल करने की है, और अगर तुम्हारी जानकारी गलत निकली तो? वो तो हो ही नहीं सकता सर। आप ऐसा कीजिए, आप अभी मुझे कोई छोटा मोटा चंदा दे दीजिए और अगर जानकारी सही निकले तो फिर बाद में मोटी रकम दे दीजिएगा। आखिर आप करोड़ों की जायदाद के वारिस बनने वाले हैं। अबे वो तो बनते बनते बनूंगा, अभी तुझे क्या चाहिए? बस ज़्यादा नहीं, 1000 रुपये दे दो साहब, और बाद में जो भी आप मुनासिब समझें। मैं कोई हुज्जत नहीं करूंगा। अभी 100 रुपये, जानकारी ठीक निकली तो 1000 और विरासत की रकम मिल जाने के बाद 10,000। बोलो, है मंजूर? हाँ हाँ, मुझे मंजूर है साहब। विकास ने एक 100 का नोट निकालकर उसके हाथ पर रख दिया, जिसे पांडे ने फौरन अपनी जेब के हवाले कर लिया। अब बोलो। सुनिए साहब, मिसेज सानू माया तमंग एक नेपाली औरत है। धोबी नाका क्रीक के पास एक नेपाली बस्ती है।
वहाँ हिमगिरी क्लब करके एक जगह है, उसके एक कमरे में ये मिसेज सानू माया तमंग मौजूद है, लेकिन आप जल्दी वहाँ पहुँच जाइए। वो किस लिए? क्योंकि वो आज ही शाम को पटना के लिए रवाना होने वाली है। हो सकता है वो वहाँ से जल्दी निकल जाए। लेकिन अभी तो वहीं होगी कि नहीं? हाँ हाँ, अभी वो वहीं है। लेकिन ये बात तुम इतनी गारंटी से कैसे कह सकते हो? क्योंकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही टेलीफोन करके कंफर्म किया है। क्या नंबर है वहाँ के टेलीफोन का? पांडे थोड़ा हिचकिचाया, फिर बोला, 42597। विकास ने नंबर याद कर लिया। पांडे ने कहा, आइए मैं आपको टैक्सी करवा देता हूँ। वो तो मैं खुद ले लूँगा। सर, वहाँ तक पहुँचने का रास्ता बहुत पेचीदा है, आप मेरे साथ चलिए, मैं टैक्सी वाले को रास्ता समझा दूंगा तो आपको दिक्कत नहीं होगी। तो तुम साथ ही क्यों नहीं चल पड़ते? नहीं सर, मुझे फ़ौरन दफ्तर वापस लौटना है, मेरी नौकरी का सवाल है। अच्छा ठीक है, चलो। दोनों टैक्सी स्टैंड पर पहुंचे। वहां पांडे ने एक टैक्सी ड्राइवर को पकड़ा और बड़े विस्तार से समझाया कि उसे साहब को कहाँ लेकर जाना था। फिर वो विकास से बोला, good luck sir. Thank you, मैं तुमसे फिर मिलूंगा। पांडे ने तुरंत कहा, ऑफिस में मुझसे बात मत करना साहब, मेरी नौकरी का सवाल है। तो फिर मुलाकात कैसे होगी? मैं ही हर्नबी रोड पहुंच जाऊंगा। ठीक है। विकास टैक्सी में बैठ गया और टैक्सी पार्किंग से निकलकर मेन रोड पर पहुंच गई। विकास ने नोटिस किया कि जब तक टैक्सी उस सड़क से काफ़ी आगे पहुंचकर मोड़ नहीं काट गई, तब तक पीछे खड़ा दिलीप पांडे लगातार टैक्सी को ही देख रहा था। विकास ने एक नया सिगरेट सुलगा लिया और सोचने लगा। फिर अचानक उसके मुंह से निकला, ओहो, तो ये बात है। आपने कुछ कहा साहब? टैक्सी ड्राइवर बोला। अरे तुझसे नहीं बोला भाई, मुझे एक बहुत अर्जेंट फ़ोन करना है, कहीं पब्लिक फ़ोन दिखाई दे तो ज़रा गाड़ी रोकना। कुछ देर बाद ड्राइवर ने एक पेट्रोल पंप पर टैक्सी को रोक दिया, जहां के सार्वजनिक फ़ोन से विकास ने अपने मामा के वकीलों की फर्म का नंबर मिलाया। कॉल लगने पर उसने कहा, ज़रा दिलीप पांडे से बात करा दीजिए। कौन दिलीप पांडे? वही जो आपके यहाँ टाइपिस्ट है। जी, हमारे यहाँ इस नाम का कोई टाइपिस्ट नहीं है। ओह, शायद नाम कुछ और होगा। वो 35 साल का एक दुबला पतला सा आदमी है जो सूरत से टीबी का मरीज जैसा लगता है और जो हमारे यहाँ ऐसा कोई आदमी काम नहीं करता। ये बंसल बंसल जैन एंड एसोसिएट्स का ही नंबर है ना? जी हाँ। तो दिलीप पांडे नाम का कोई टाइपिस्ट आपके यहाँ काम नहीं करता? अरे कहा ना नहीं करता। ठीक है, thank you very much. और विकास ने लाइन काट दी। फिर उसने 42597 पर रिंग किया। तुरंत उत्तर मिला, हिमगिरी क्लब, मिसेज सानू माया तमंग से बात करा दीजिएगा प्लीज़। विकास ने कहा। होल्ड कीजिए, कराते हैं। विकास ने हौले से रिसीवर वापस हुक पर टांग दिया और वापस लौटा। फिर टैक्सी ड्राइवर से बोला, हर्नबी रोड चलो। क्या धोबी नाका क्रीक नहीं जाना साहब? ड्राइवर ने पूछा। वहां भी चलेंगे, लेकिन पहले हर्नबी रोड होते हुए। ठीक है साहब।
मिसेस सिम्पसन उसे देखकर बहुत हैरान हो गई। अपने बाईफोकल्स चश्मे में से उसे घूरती हुई वो बोली, what man, पहले चिट्ठी भेजा, पिच्छू पिच्छू खुद भी आ गया, फिर चिट्ठी काहे भेजा? अच्छा, तो मेरी चिट्ठी पहुंच गई, विकास ने कहा। अब भी 10 मिनट पहले पहुंचा। पांडे लाया होगा, दिलीप पांडे, दुबला पतला मरगिल्ला सा आदमी। हाँ वही लाया। जरा दिखाना तो। काहे को? तुम खुद ही तो लिखा, भूल गया क्या लिखा? Please Mrs Simpson. Okay okay, देता है। मिसेस सिम्पसन ने उसे भीतर से चिट्ठी लाकर दी। विकास ने चिट्ठी पढ़ी। उसमें लिखा था, डियर मिसेस सिम्पसन, मुझे एकाएक खड़े पैर पटना जाना पड़ रहा है, जहां से मैं पता नहीं कब लौटूंगा। मेरी आपसे प्रार्थना है कि आप मेरा सामान पैक करके स्टोरेज में रखवा दें और मेरा कमरा खाली समझें। विनीत, विकास गुप्ता। विकास ने नोट किया कि मोटे तौर पर चिट्ठी पर हुए साइन उसके अपने साइन जैसे ही लग रहे थे। क्या हुआ, गाड़ी छूट गया क्या? मिसेस सिम्पसन ने पूछा। विकास ने चिट्ठी को तह करके अपनी जेब में रखते हुए कहा, नहीं, प्रोग्राम कैंसिल हो गया। तो आप कमरा खाली करना नहीं मांगता? बिल्कुल नहीं मांगता। Thank you Mrs Simpson. फिर वो करीब ही मौजूद होटल मयूर में पहुंचा। मनोहर लाल, शबनम और रुचिका तीनों शबनम के होटल के कमरे में थे। क्या हुआ? शबनम ने सवाल किया। पहले तुम बताओ क्या हुआ? बकरे की जन्म कुंडली तैयार हो गई? विकास ने पूछा। अरे खूब बढ़िया तैयार हुई है। बकरा हर लिहाज से हमारे काम का निकला। मैजेस्टिक सर्कल पर उसका गोल्ड और डायमंड ज्वेलरी का बहुत बड़ा शोरूम है। करोड़ों की असामी है और जुए का रसिया है। रेस तो रेस के सीजन में खेलता है, लेकिन ताश का जुआ एक लोकल कसीनो में जाकर हर रात बिना नागा 12 महीने खेलता है। कसीनो का नाम है बर्टन कोर्ट, मनोहर लाल ने कहा। और हाँ, तुम्हारे पीछे से हमने थोड़ी और बातें भी तय की हैं, जैसे एक पार्टी के प्रोजेक्ट में ज़रूरत पड़ने पर दूसरी पार्टी को मदद करनी होगी। कैसी मदद? जैसी भी पार्टी लेना चाहे। यानी कि जब तुम बकरे को मूंड रहे होगे तो हमें तुम्हारा असिस्टेंट बनना पड़ेगा। असिस्टेंट नहीं, सहयोगी। और चाहे इस सहयोग के चक्कर में हमारे अपने प्रॉस्पेक्ट्स बिगड़ जाएं। क्या मतलब? देखो खलीफा, तुम भूल रहे हो कि हमें उसी बकरे को फिट करना है जिसको तुम पहले ही फिट कर चुके होगे। तुम्हारी मदद के चक्कर में अगर हम पहचान लिए गए तो फिर क्या वो बकरा हमें अपने पास फटकने देगा? फिर हमारे प्रोजेक्ट का क्या होगा? शबनम बड़े ही प्रशंसा भरे स्वर में बोली, देखा डैडी, मैंने पहले ही कहा था कि विक्की आकर इस बात में जरूर कोई ना कोई नुक्स निकाल देगा, और वही हुआ। मनोहर लाल थोड़ा झुंझलाए स्वर में बोला, मैंने अपनी योजना कोई तैयार नहीं की हुई है। हो सकता है जो योजना मैं फाइनल करूं वो मेरा वन मैन शो ही हो, या फिर सिर्फ रुचिका की मदद से ही मेरा काम बन जाए। मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं कि अगर मदद की जरूरत पड़े तो वो मदद तुम करोगे। अच्छा ठीक है, कर देंगे, लेकिन एक्सपोजर के बिना। मंजूर।
और ऐसी ही मदद तुम भी हमारी करोगे। हाँ, वो तो जाहिर है करूंगा, मनोहर लाल ने कहा। और अगर ठगी की योजना के लिए एक पार्टी को पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो दूसरी पार्टी उसे वो भी देगी, उधार के तौर पर। चलो ये भी मंजूर। और कुछ? और ये कि ऑपरेशन का कोई टाइम भी मुकर्रर होना चाहिए। ऐसा न हो कि मैं तो बकरे को 4 दिन में मूंड के तुम्हारे हवाले कर दूं और तुम साल 6 महीने उसके चक्कर में पड़े रहो और उसके बाद भी कहो कि अभी तो हम कोशिश कर रहे हैं। हाँ, ये बात तो जायज़ है। तो क्या पीरियड तय किया तुमने? मेरे ख्याल से 2 हफ्ते ठीक रहेंगे, मनोहर लाल ने कहा। विकास और शबनम ने सहमति में सिर हिला दिया। ठीक है, मंजूर। और कुछ? और बस, अब तुम अपनी सुनाओ। बन गए वारिस अपने मामा की दौलत के? अरे कहाँ खलीफा, अभी तो दिल्ली बहुत दूर है। विकास ने विस्तार से सारी बात उनको बताई। अंत में शबनम बोली, तौबा तौबा यार, ये तेरा मामा तो मुझसे भी बड़ी कुत्ती चीज निकला। मनोहर लाल ने चटखारे लेते हुए कहा, 12 सवाल, 12 हफ्ते, 3 महीने के लिए तू तो फिट हो गया बेटा। अब रोशनलाल मेहरा को मूंडने का टाइम तुझे कब मिलेगा? देखा जाएगा खलीफा, फिलहाल तो मेरी भी जिद है कि मामा के 12 सवालों के जवाब मैं ढूंढ कर ही रहूंगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि पहले सवाल का टांका तो आज ही फिट हो जाएगा। उसके बाद ये मेरी चॉइस होगी कि मैं दूसरे सवाल के लिए कल ही वकील के पास जाऊं या फिर हफ्ता पूरा होने के बाद जाऊं। एडजस्टमेंट की बात है खलीफा, हो जाएगी। चलो ठीक है, अब क्या करना है बोल, मनोहर लाल ने कहा। अब एक नंबर नोट करो। अब से ठीक 45 मिनट के बाद तुम्हें उस नंबर पर फ़ोन करना है। और क्या कहना है फ़ोन करके? विकास ने धीरे से उसे बता दिया। अब मामूली सा काम है, मैं यहीं से फ़ोन कर दूंगा, मनोहर लाल ने कहा। बढ़िया, तो मैं चलता हूँ। इतना कहकर विकास वहां से चला गया। कुछ देर बाद वो टैक्सी से हिमगिरी क्लब के दरवाजे पर उतर रहा था। भाड़ा देकर विकास ने टैक्सी को विदा कर दिया। ये एक 2 मंजिली खस्ताहाल इमारत थी जिसके अंदर से कहीं से बैंड बजने की आवाज़ आ रही थी। उसने दरवाज़ा खोलकर एक अंधेरी सी ड्योढ़ी में कदम रखा जिसके पीछे एक बंद दरवाज़ा था। साइड में ऊपर को जाती हुई सीढ़ियां थी और सामने एक रिसेप्शन डेस्क था जिसके पीछे एक ऊँघता हुआ नेपाली बैठा था। विकास ने काउंटर पर ठक ठक की और कहा, मिसेज सानू माया तमंग कहाँ मिलेंगी? नेपाली ने एक घंटी बजाई। उत्तर में पिछला दरवाज़ा खुला और खुले दरवाजे से बैंड की तीखी आवाज़ सुनाई दी। एक नेपाली छोकरा बाहर आया जिसने अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर दिया। जब वो रिसेप्शन के पास आया तो काउंटर के पीछे बैठे नेपाली ने विकास की तरफ इशारा करते हुए कहा, इनको माया मैम के पास ले जाओ। छोकरा आगे चल दिया और विकास उसके पीछे। ऊपर एक गलियारा था जिसके सिरे पर पहुंचकर उसने एक दरवाजे पर दस्तक दी। फिर उसने नेपाली में कुछ कहा और अंदर से अस्पष्ट सा उत्तर मिलने के बाद दरवाज़ा खोला और विकास को अंदर जाने का इशारा किया। विकास को ये देखकर बेहद हैरानी हुई कि उस खस्ताहाल इमारत में वो कमरा किसी 5 स्टार होटल के सुइट की तरह सजा हुआ था। कमरे में एकदम मॉडर्न फर्नीचर लगा था और पूरा फर्श बेशकीमती कारपेट से ढका हुआ था। अंदर किसी महारानी जैसी गरिमा और सुंदरता वाली एक नेपाली औरत बैठी थी जो विकास को देखकर खड़ी हो गई। शहद सी मीठी आवाज़ में वो बोली, welcome welcome, आइए बैठिए। विकास थोड़ा आगे बढ़ा और उसने देखा कि उस औरत के अलावा उस कमरे में एक और आदमी भी मौजूद था। वो सूट बूट पहने हुए खूबसूरत लेकिन छोटे कद का एक नौजवान नेपाली था जो विकास से उम्र में थोड़ा छोटा लग रहा था। जब विकास आगे बढ़ा तो वो अपनी जगह से उठकर औरत के करीब जा खड़ा हुआ। औरत ने कहा, मिस्टर विकास गुप्ता, हमारे इस गरीब खाने में आपका स्वागत है। विकास ने उसे ध्यान से देखते हुए कहा, ये बड़ी हैरानी की बात है कि आप मुझे पहले से जानती हैं। औरत धीरे से हंस दी। विकास ने फिर से कहा, आप वही हैं ना जो कि मैं समझ रहा हूं कि आप हैं? और आप क्या समझ रहे हैं मिस्टर गुप्ता? यही कि आप मिसेज सानू माया तमंग हैं। लेकिन आप मुझे सिर्फ माया कहकर पुकार सकते हैं। इससे मिलिए, ये मेरा बेटा है। बेटा? विकास की हैरानी की कोई सीमा नहीं थी। ये आपका बेटा है? आप इतना हैरान क्यों हो रहे हैं मिस्टर गुप्ता? हैरान? अजी हैरानी से मेरा तो दम निकला जा रहा है मैडम। आप कहती कि आप इसकी छोटी बहन हैं तो वो भी मैं बेहिचक मान लेता। क्या ये वाकई आपका बेटा है? जी हाँ, ये वाकई मेरा बेटा है। इसकी उम्र 25 साल है और ये मेरा इकलौता बेटा है, लेख बहादुर तमंग। लेख बहादुर तमंग? भौचक्के से विकास ने दोहराया। लेख बहादुर तमंग, जिसका उसके मामा की वसीयत में जिक्र था, जो उसके मामा के पार्टनर का बेटा था और जो विकास के फेल हो जाने पर मामा की संपत्ति का उसकी जगह वारिस करार दिया जा सकता था। मिस्टर गुप्ता को हेलो कहो बेटे। चेहरे पर बड़ी ही धूर्ततापूर्ण मुस्कुराहट लिए उस नेपाली युवक ने विकास का अभिवादन किया। विकास थोड़े उलझे स्वर में बोला, माया जी, आप तो मुझे झटके पर झटके दिए जा रही हैं, जबकि मेरा दिल तो पहले से ही कमजोर है। मैं यहां से जिंदा भी जा पाऊंगा कि नहीं? बिल्कुल नहीं, माया ने बम सा छोड़ा। जी, इतनी कोशिशें करके आपको यहां बुलाया गया है मिस्टर गुप्ता, तो वो क्या सिर्फ इसलिए कि आप यहां से जिंदा लौट जाएं? ओह समझा, तो वो दिलीप पांडे नाम का टीबी का मरीज आपका आदमी था। आप बिल्कुल ठीक समझे मिस्टर गुप्ता। हम माँ बेटे ने आपसे अपनी असलियत इसलिए नहीं छुपाई क्योंकि आप यहाँ से जिंदा लौटकर जाने वाले हैं ही नहीं। मेरी असलियत आपके पहले सवाल का जवाब है।
और ये आपके ऊपर जाहिर ही इसलिए की गई है क्योंकि आप इसको अपने हक में इस्तेमाल करने के लिए जिंदा नहीं रहने वाले हैं। लेख बहादुर से आपका परिचय इसलिए कराया गया है ताकि आपकी ज़िंदगी की बाकी चंद घड़ियां इस हैरानी में ना गुजरें कि आपके मरने के बाद आपके मामा की दौलत किसके पास जाने वाली है। मुझे मरने से कोई ऐतराज़ नहीं है मिसेस तमंग। क्या आपको वाकई लगता है मिस्टर गुप्ता कि आप ऐतराज़ करने की हालत में हैं? अगर होता भी तो ऐतराज़ नहीं करता, लेकिन एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, आप इसे मरने वाले की अंतिम इच्छा समझ सकती हैं। कहिए, आप ना मुझे खुद मारिएगा। जब से मैं जवान हुआ हूँ तभी से मेरे मन में ये ख्वाहिश रही है कि अगर मैं मरूं तो किसी खूबसूरत औरत के हाथों मरूं। यकीन जानिए माया जी, अगर आप खुद अपने खूबसूरत हाथों से इस काम को अंजाम देंगी तो मैं खुशी खुशी कत्ल हो जाऊंगा। मुझे अफसोस है मिस्टर गुप्ता कि ये खुशी आपको नसीब नहीं हो सकेगी, क्योंकि इस काम को मेरा बेटा ही बेहतर अंजाम दे सकता है। वो आपकी लाश के छोटे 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 टुकड़े करके एक सूटकेस में भरेगा और उन्हें समुद्र में बहा आएगा, जहां पर मछलियां आपको बड़े प्यार से खा जाएंगी। लोग हैरान नहीं होंगे कि मैं कहाँ गायब हो गया? कोई हैरान नहीं होगा। ऐसा इंतज़ाम पहले ही किया जा चुका है कि आपके गेस्ट हाउस की मालकिन मिसेस सिम्पसन ये समझें कि आप अपना कमरा छोड़कर पटना चले गए हैं। अच्छा, ऐसा कैसे किया आपने? मैंने मिसेस सिम्पसन को आपकी तरफ से एक चिट्ठी लिखकर भेज दी। अगर आप वो चिट्ठी देख पाते मिस्टर गुप्ता तो खुद हैरान हो जाते कि कितनी खूबसूरती से मेरे बेटे ने उसके ऊपर आपके साइन की नकल बनाई थी। आप इसी चिट्ठी की बात कर रही हैं ना? विकास ने जेब से चिट्ठी निकालकर उसे दिखाते हुए कहा। चिट्ठी पर निगाह पड़ते ही माया हकबका गई। विकास ने बड़े ही मजे से कहा, नकल अच्छी है लेकिन बढ़िया नहीं है। मैं आपके बेटे को सिर्फ पास होने लायक नंबर ही दे सकता हूं, 10 में से 4। माया के चेहरे पर कई रंग आए और गए। आप बहुत ही खूबसूरत हैं माया जी, और किसी खूबसूरत औरत को ऐसे उदास या मायूस देखकर मेरा तो कलेजा फटने लगता है। लेकिन यकीन मानिए, आपका गुनहगार मैं नहीं हूं। आपका गुनहगार तो दिलीप पांडे नाम का वो जमूरा है जो बदकिस्मती से आपके या आपके साहबजादे जैसा होशियार नहीं निकला। झूठ बोलने का तो उसे बिल्कुल तजुर्बा नहीं था। मुझे तो उसके ऊपर तभी शक हो गया था जब वो इतनी कीमती जानकारी सिर्फ 100 रुपए में मुझे देने के लिए तैयार हो गया था। फिर टैक्सी वाले को इस तरह से समझा बुझाकर उसने मुझे रवाना किया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को पहली बार स्कूल भेज रही हो।
उसने खुद को बंसल बंसल जैन एंड एसोसिएट्स का टाइपिस्ट बताया, लेकिन इतना नहीं सोचा कि मैं फ़ोन करके उसकी बात को कंफर्म भी कर सकता हूँ। रही सही कसर उसने ये कह के पूरी कर दी कि मुझसे मुलाकात के लिए वो हनबी रोड पहुंच जाएगा। अब आप ही बताइए ज़रा, मेरे बताए बिना उसे भला ये कैसे मालूम हो सकता था कि मैं हनबी रोड पर पाया जाता हूँ? कहने का मतलब ये है माया जी कि मैं आपकी चाल में फंसकर यहाँ नहीं आया, मैं अपनी मर्जी से यहाँ आया हूँ। माया ने तीखे स्वर में कहा, जैसे भी आए अब लौट कर नहीं जाओगे। वो तो मैं ज़रूर जाऊंगा, और ना सिर्फ जाऊंगा, आप खुशी खुशी मुझे यहाँ से भेजेंगी। जाने वाले को टाटा बाय बाय और जो कुछ भी कहा जाता है वो सब कहकर, और साथ में एक चिट्ठी देकर। चिट्ठी? क्या मतलब? वो चिट्ठी जो आप खुद अपने इन खूबसूरत हाथों से मेरे मामा के वकीलों के नाम लिखेंगी और जिसमें ये लिखा होगा कि आप इस बात को कंफर्म करती हैं कि मैं आपसे यानी मिसेज सानू माया तमंग से मिल चुका हूं और इस तरह 12 सवालों में से पहले सवाल का जवाब सही सही दे चुका हूं। मिस्टर गुप्ता, आप किसी वहम में पड़ गए हैं कि जीत आपकी हुई है। हकीकत में ऐसा कुछ नहीं हुआ है। आप अभी भी हमारे कब्जे में हैं और मैं फिर से कहती हूँ कि आप यहाँ से जिंदा लौटकर नहीं जाने वाले हैं। और मैं फिर से दोहराता हूँ कि आप खुशी खुशी मुझे यहाँ से रुखसत करेंगी। इतने यकीन का क्या कारण है? मैं समझाता हूँ। वो क्या है माता जी, I mean Maya ji, कि आने से पहले मैं हनबी रोड पुलिस स्टेशन गया था। वहाँ के SHO mister JNS Chauhan से बातचीत करके मैंने ऐसा इंतज़ाम किया था कि ठीक 4:15 बजे यहाँ मेरे लिए थाने से फ़ोन आएगा और फिर ठीक 4:45 बजे मैं थाने में जाकर हाजिरी दूंगा। इनमें से एक भी काम ना होने की सूरत में यहाँ की पुलिस यहाँ छापा मारेगी और फिर जो होगा वो तो आप समझ ही सकती हैं। क्यों माया जी? माया को जैसे सांप सूंघ गया। विकास ने अपनी घड़ी पर नजर डालते हुए कहा, 4:15 बजने ही वाले हैं, कॉल आई ही समझिए। मेरे ख्याल से ये अच्छा होगा कि तब तक आप वो चिट्ठी लिख लें और एक 100 का नोट मुझे लौटाने की मेहरबानी करें। मैंने आपको बताया था ना कि आपके जमूरे ने मुझसे 100 रुपये लिए थे। माया ने अपने बेटे को इशारा किया और उसने चुपचाप एक 100 का नोट निकालकर विकास के मुंह पर फेंक दिया। Thank you. और अब वो चिट्ठी। तभी टेलीफोन की घंटी बजी। माया ने झुककर साइड टेबल पर रखा फोन उठाकर कान से लगाया। एक पल के लिए उसने कॉल सुनी और फिर खामोशी से रिसीवर विकास की तरफ बढ़ा दिया। विकास रिसीवर लेकर माउथपीस में बोला, हेलो इंस्पेक्टर साहब, फोन करने के लिए शुक्रिया। हाँ हाँ, मैं ठीक 4:45 बजे आपके पास पहुंच जाऊंगा। बस फारिग हो ही गया समझिए। हाँ हाँ, कोई दिक्कत नहीं है। वो चिट्ठी लिखने से बिल्कुल इनकार नहीं कर रही हैं। बहुत ही भली औरत हैं। अगर कभी मौका मिला तो मैं आपको मैडम से और उनके साहबजादे से ज़रूर मिलवाऊंगा। बड़ा ही कलाकार आदमी है वो। ड्राइंग तो बहुत ही अच्छी करता है। कुछ भी लिखा हो उसका बिल्कुल वैसा का वैसा डुप्लीकेट बना लेता है। अपनी माँ की तरह ही भला लड़का है इंस्पेक्टर साहब। और हाँ, चीज़ों के छोटे छोटे टुकड़े करने में भी बहुत माहिर है। और परोपकारी तो इतना है इंस्पेक्टर साहब कि पूछिए मत। समुद्र की मछलियों के चारे तक का बहुत ख्याल रखता है। मुझे भी अपने परोपकार के काम में लगाने की तैयारी कर रहा था कि तभी आपकी कॉल आ गई। हाँ हाँ ठीक है, मैं ठीक 4:45 बजे थाने में हाजिर हो जाऊंगा। फिर उसने रिसीवर माया को इस तरह थमाया जैसे उसके करीब कोई नौकरानी खड़ी हो। माया ने रिसीवर को वापस क्रेडल पर पटका और विकास के द्वारा फिर से कहे जाने से पहले ही चिट्ठी लिखने लगी। अध्याय 2। रात को 9 बजे 100 रुपये पर हेड की एंट्री फीस भरकर ठग मंडली कैसीनो बर्टन कोर्ट पहुंच गई। ये मुगल बाग के फैशनेबल इलाके में था, लेकिन वहां के कमर्शियल कॉम्प्लेक्स की भीड़ भाड़ से हटकर। ये एक विशाल 2 मंजिला इमारत थी जिसके चारों तरफ लॉन था और ग्राउंड फ्लोर पर मेन कैसीनो था। वैसे तो वहां हर तरह के जुए का प्रबंध था, लेकिन ब्लैक जैक, बकौरो और रूले ज़्यादा चलते थे। कैसीनो के मेन हॉल में ही एक तरफ बार था। मनोहर लाल ने शबनम और रुचिका को जुए का ज्योग्राफिया नापने का काम सौंपा और खुद विकास के साथ बार पर जा पहुंचा। फिर उसने 2 peg Johnnie Walker Black Label का ऑर्डर दिया। वेटर ने ड्रिंक के साथ बिल भी पेश कर दिया। ये 500 रुपये का बिल था। उसे देखकर मनोहर लाल का खून खौल गया। उसने बारमैन से कहा, सुनो, क्या तुम लोग अपने यहाँ फेलो प्रोफेशनल्स को कोई रियायत नहीं देते? वेटर बड़े ही अदब से बोला, सर क्या आप भी कसीनो ओनर हैं? नहीं, मैं ठग हूँ। जी? अरे भाई, 250 रुपये का एक पैग तो तुम ठगी ही तो कर रहे हो। आप मजाक कर रहे हैं सर, है ना? हाँ, ठीक पहचाना भाई, मैं मजाक ही कर रहा था। एक ठंडी सांस भर के मनोहर लाल ने बिल चुका दिया। उसके बाद वे लोग पूरे कैसीनो का जायजा लेते हुए कभी ड्रिंक का आनंद लेते रहे और कभी छोटे मोटे दांव लगाते रहे। ठीक 10 बजे किसी नवाब की तरह रोशनलाल मेहरा की एंट्री हुई। फ्लोर मैनेजर ने खुद आगे बढ़कर उसे रिसीव किया और बहुत से मेहमानों ने उसका अभिवादन किया। कई विदेशी मेहमान भी उससे भली भांति परिचित थे। कुछ देर ड्रिंक करने के बाद मेहरा ब्लैक जैक की एक टेबल पर जम गया। अगले 2 घंटों में उन चारों ने अलग अलग घूम घूम कर जो जानकारी इकट्ठी की वो इस प्रकार थी। रूले व्हील सारा दिन चलता था। ब्लैक जैक की वहां 3 टेबल्स थीं और वो भी सारा दिन चलती थीं। बकौरा 2 बार होता था और उसके 2 वक्त थे, रात 11 बजे और 1 बजे। ब्लैक जैक की टेबल नंबर 2 पर 3 नंबर की सीट खास तौर से मेहरा के लिए 12 महीने रिजर्व रहती थी।
उसके वहां आते ही बकौरा की एक टेबल पर भी एक कुर्सी पर रिजर्व की तख्ती रख दी गई थी। ठीक 11 बजे मेहरा ब्लैक जैक की टेबल छोड़कर बकौरा की टेबल पर पहुंचा और वेटर ने तुरंत कुर्सी पर पड़ी रिजर्व की तख्ती वहां से उठा दी। उस वक्त उसके दाएं बाएं एक सिख और एक अरब शेख मौजूद थे। टेबल पर काफ़ी भीड़ थी और सारी सीटें फुल थीं। 11:45 बजे के करीब सिख खिलाड़ी मेहरा के साइड से उठ गया। तब मनोहर लाल ने वहां बैठने की कोशिश की, लेकिन गेम को चलाने वाले व्यक्ति ने, जो कि गेम में बैंकर के नाम से जाना जाता है, तत्काल उसे टोक दिया। सर, ये रिजर्व सीट है, इस साइड की सारी सीटें रिजर्व हैं, आप दूसरी तरफ की सीट ले सकते हैं। लेकिन ये सीट अभी खाली तो हुई है, मनोहर लाल ने कहा। ये खाली होने के बाद भी रिजर्व है सर, इन दूसरे साहब के लिए। मनोहर लाल वहां से हट गया। यानी बकरे के पहलू में सीट हासिल करने के लिए रिजर्वेशन ज़रूरी था। एक और महत्वपूर्ण बात जो उसने नोट की वो ये थी कि एक बार जुआ शुरू करने के बाद मेहरा विस्की नहीं पीता था। गेम के दौरान वो सिर्फ ब्लैक कॉफ़ी पीता था, जिसका ताज़ा कप उसकी एक भौं के इशारे पर तुरंत उसके सामने पहुंच जाता था। पहली ही रात को ठग शिरोमणि मनोहर लाल के जहन में रोशन लाल मेहरा नाम के बकरे को हलाल करने की एक तरकीब करवटें बदलने लगी। बाद में उस योजना को चार चांद लगाए भूतपूर्व नर्स रुचिका ने, जो मनोहर लाल की साथी थी। अगले दिन सुबह 10 बजे के करीब रुचिका नवजीवन नर्सिंग होम नाम के एक प्राइवेट नर्सिंग होम में पहुंची। ये नर्सिंग होम मुगल बाग में ही था और वहाँ की मालवा हाउस नाम की जिस इमारत में मनोहर लाल उन दिनों रह रहा था उससे सिर्फ 2 ब्लॉक परे था। तेज कदमों से चलने पर मालवा हाउस से वहां पर 2 मिनट से भी कम समय में पहुंचा जा सकता था। उस वक्त रुचिका ने साड़ी पहनी हुई थी और चेहरे पर हल्का मेकअप किया हुआ था। उस वक्त वो एक दक्ष बिजनेस एग्जीक्यूटिव लग रही थी। रिसेप्शन पर जाकर उसने बड़े ही दबंग तरीके से वहां के संचालक के बारे में सवाल किए। जवाब में एक अर्दली उसे एक ऑफिसनुमा कमरे में छोड़ गया, जिसमें उस नर्सिंग होम का संचालक डॉक्टर खुराना बैठता था। रुचिका ने उससे बड़े ही रौबदार स्वर में कहा, मैं डॉक्टर JNS Chauhan की सेक्रेटरी हूँ। डॉक्टर चौहान का नाम तो आप जानते ही होंगे। वो दिल्ली के राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल के मेडिकल सुपरिटेंडेंट हैं और भारत के राष्ट्रपति के निजी चिकित्सक। इस परिचय का डॉक्टर के ऊपर वांछित प्रभाव पड़ा। वो मीठी आवाज़ में बोला, जी मेरा नाम डॉक्टर खुराना है, फरमाइए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? देखिए, डॉक्टर चौहान आज शाम की फ़्लाइट से राजनगर पहुँच रहे हैं। एक इमरजेंसी ऑपरेशन के लिए उनको आपके ऑपरेशन थिएटर की ज़रूरत है। उनका काम इस तरह का है कि आपके नर्सिंग होम के रूटीन में कोई अड़चन नहीं आएगी। लेकिन मैम, दिन में तो ऑपरेशन थिएटर अक्सर बिजी रहता है।
शायद आप जानते हो कि हमारा ऑपरेशन थिएटर काफ़ी वेल इक्विप्ड है और मैं जानती हूँ, डॉक्टर चौहान भी जानते हैं, इसीलिए शहर के बाकी प्राइवेट होम्स को छोड़कर मैं यहाँ आई हूँ। असल में डॉक्टर चौहान को ऑपरेशन थिएटर की दिन में नहीं, रात में ज़रूरत है, वो भी आधी रात में। आधी रात में? जी हाँ, 11 और 2 के बीच, 3 दिन के लिए। ऑपरेशन 3 दिन तक होंगे? जी नहीं, ऑपरेशन तो एक ही होगा और एक ही दिन होगा, लेकिन अभी वो दिन डिसाइडेड नहीं है। अलबत्ता 3 रातों में से किसी एक रात को ज़रूर होगा। ये किस तरह का ऑपरेशन है मैम? ये आप क्यों जानना चाहते हैं डॉक्टर? ताकि डॉक्टर चौहान के लिए कॉम्पिटेंट सहायता जुटाई जा सके। वो सब आपकी सिरदर्दी नहीं होगी, लेकिन हमारे पास काफ़ी बढ़िया स्टाफ है। जी हाँ, ज़रूर होगा डॉक्टर, लेकिन डॉक्टर चौहान के साथ उनका अपना स्टाफ आएगा, यहाँ तक कि एनेस्थीसिस्ट भी। आप सिर्फ जनरल एनेस्थीसिया और सर्जिकल टूल्स का इंतज़ाम करेंगे। वो सब तो ऑपरेशन थिएटर में हमेशा होते ही हैं। क्या आप कोई खास टूल्स चाहती हैं? जी हाँ, लैप्रोटॉमी इंस्ट्रूमेंट्स की एक ट्रे का खास इंतज़ाम रखिएगा। ठीक है मैम। अच्छा, आपके यहाँ एम्बुलेंस कितनी है डॉक्टर? जी 2। क्या उनमें से एक को आप इमरजेंसी रन के लिए रात 11 से 2 बजे तक के लिए रिजर्व रख सकते हैं? जी हाँ, ये काम तो आसानी से हो जाएगा, मैं एम्बुलेंस ड्राइवर को कह दूंगा। जी नहीं, एम्बुलेंस ड्राइवर डॉक्टर चौहान का अपना होगा, आप सिर्फ व्हीकल उपलब्ध कराएंगे। जी ठीक है, डॉक्टर खुराना थोड़े हकबकाए स्वर में बोला। आप मुझे एम्बुलेंस का नंबर बता दीजिए, वो कहाँ खड़ी मिलेगी वो जगह बता दीजिए, और उसकी चाबी कहाँ से मिलेगी वो भी। उसका नंबर RJR 2121 है, मारुति वैन है। ऑपरेशन थिएटर के पास ही एक छोटा सा सायबान है जिसके नीचे वो खड़ी होती है, और चाबी रिसेप्शन पर मिल जाएगी। ठीक है डॉक्टर, thank you. इस सारे इंतज़ाम में आपको कोई दिक्कत तो नहीं होगी? बिल्कुल नहीं मैम। तो मैं फ़ोन पर डॉक्टर चौहान को आपकी तरफ से ओके बोल दूं? जी हाँ, बोल दीजिए। Thank you so much. ये रख लीजिए प्लीज़। रुचिका ने बड़े ही नाटकीय अंदाज से नोटों की एक गड्डी अपने पर्स से निकाली और डॉक्टर के सामने टेबल पर रख दी। ये क्या है? ये एडवांस है, बाकी हिसाब किताब आप डॉक्टर चौहान से खुद कर लीजिएगा। लेकिन मैम, डॉक्टर साहब तो चेक भेजना चाहते थे, लेकिन आपका प्राइवेट नर्सिंग होम है, आप कोई वहम ना करें, इसीलिए कैश। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है मैम, ये तो हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हमें इतने बड़े डॉक्टर की सेवा करने का मौका मिल रहा है। वो तो ठीक है डॉक्टर, लेकिन एक्सपेंसेस तो आपको लेने ही होंगे। अरे उसका बिल हम डॉक्टर को दे देंगे। वो तो ठीक है, लेकिन जब डॉक्टर चौहान ने एडवांस भेज ही दिया है तो प्लीज़ आप इसे रखिए। डॉक्टर चौहान ने 2-3 बार जिद की कि हिसाब बाद में हो जाएगा और रुचिका ने उनकी बात मानते हुए गड्डी उठाकर वापस अपने हैंडबैग में रख ली। ओके, एज you wish, अब मैं चलती हूँ। Thank you very much for your cooperation. और हाँ, आप बाकी स्टाफ को ज़रूरी निर्देश दे दीजिएगा प्लीज़।
आप चिंता मत कीजिए मैम, डॉक्टर चौहान को यहाँ पर ना कोई असुविधा होगी और ना ही कोई शिकायत। और फिर बहुत ज़्यादा बिजी होने का नाटक करते हुए रुचिका वहाँ से विदा हो गई। उससे नोटों की गड्डी को वापस लेते हुए मनोहर लाल ने कहा, गुड, मुझे नर्सिंग होम वालों से यही उम्मीद थी। डॉक्टर JNS Chauhan का नाम बहुत बड़ा है। क्या इस नाम का कोई डॉक्टर वाकई दिल्ली में है? रुचिका ने पूछा। बिल्कुल है, और उसका वो ही परिचय है जो तूने उनको दिया है। और अगर नर्सिंग होम वालों ने दिल्ली फोन खड़का दिया उसको तो? वो ऐसा क्यों करेंगे भला? अरे किसी भी वजह से कर सकते हैं, थिएटर बुकिंग के बारे में कुछ पूछने के लिए, कुछ बताने के लिए। तो मेरी जान, उनको यही जवाब मिलेगा कि doctor JNS Chauhan out of station है, राजनगर गए हुए हैं। कमाल है। कमाल नहीं है, पड़ताल है। दिल्ली में दर्जनों बड़े डॉक्टर भरे पड़े हैं, कोई ना कोई तो आउट ऑफ स्टेशन होता ही है। चौहान से काम नहीं बनता तो मैं कोई दूसरा नाम चुन लेता। आखिर हमने एक बड़े नाम का इस्तेमाल ही तो करना है। और क्या ये सिर्फ एक इत्तेफाक है कि तुम्हारा कर्नल वाला जो फर्जी नाम है वो बिल्कुल वही है जो डॉक्टर चौहान का असली नाम है? रुचिका ने सवाल किया। हाँ हाँ बिल्कुल, और देख लो कैसा बढ़िया इत्तेफाक है। वैसे मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, इतनी सहूलियत ज़रूर हो जाती है कि अब मुझे अपना ही फर्जी नाम याद रखना है। अच्छा, अब ज़रा टेलीफोन डायरेक्टरी तो इधर लेकर आओ। रुचिका ने डायरेक्टरी उसे दे दी और मनोहर लाल ने उसमें कैसीनो बर्टन कोर्ट का नंबर तलाश किया। फिर उसने वो नंबर डायल किया और कहा, मैं बॉम्बे की मशहूर फिल्म स्टार मिस पूर्णिमा सरीन का सेक्रेटरी बोल रहा हूँ। मैडम आजकल आपके शहर में हैं और तफरीह के लिए आपके कसीनो में आना चाहती हैं। उनका स्वागत है, उधर से उत्तर मिला। लेकिन हमारी मैडम उन्हीं स्थानों पर जाना पसंद करती हैं जहां उनके नाम से एडवांस रिजर्वेशन हो। क्या आपके यहाँ ऐसा कोई इंतज़ाम है? जी हाँ, बिल्कुल है। मैडम कौन सा गेम पसंद करती हैं? Black jack. जी हाँ, हमारे यहाँ उसकी 3 टेबल्स हैं। वेरी गुड, तो फिर आप अगली 3 शामों के लिए टेबल नंबर 2 की सीट नंबर 2 मैम के लिए बुक कर दीजिए। 2 नंबर हमारी मैम का लकी नंबर है। जी ठीक है, आप समझिए कि उनकी बुकिंग हो गई। कोई रिजर्वेशन फीस भिजवानी हो तो बताइए। जी नहीं, फीस बिल में जोड़ ली जाएगी। शुक्रिया। मनोहर ने रिसीवर रख दिया। फिर वो रुचिका से बोला, अब तुम मुझे सर्जरी करना सिखाओ। उसके लिए तो कुछ मेंढक और कुछ सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स लाने पड़ेंगे, रुचिका ने कहा। ठीक है, तुम वो सारा सामान ले आओ। तब तक मैं ये देख के आता हूँ कि रात के वक्त किसी एम्बुलेंस को नवजीवन नर्सिंग होम से कसीनो तक पहुंचने में कितना वक्त लगेगा। लंच पर होटल मयूर के डाइनिंग हॉल में ठग मंडली की मुलाकात हुई। मनोहर लाल ने शबनम को कसीनो में रिजर्व कराई हुई सीट के बारे में बताया। तुमने इस काम के लिए मुझे क्यों चुन लिया डैडी? शबनम बोली। इसका मकसद है गेम के दौरान बकरे का ध्यान बंटाना, और ऐसे काम को कोई औरत ही बेहतर तरीके से कर सकती है, मनोहर लाल ने कहा। तो अपनी चेली से कराओ ना, वो भी तो औरत है।
उसके लिए मेरे पास दूसरा काम है और वो काम सिर्फ रुचिका ही कर सकती है, क्योंकि उसे डॉक्टर का रोल अदा करना है और क्योंकि वो नर्स है इसलिए उस काम को वही अच्छे तरीके से अंजाम दे सकती है। लेकिन अगर हमारा काम बिगड़ गया तो? शबनम ने सवाल किया। तो तुम मुझे बकरा मूंडने की अपनी स्कीम सुना देना, मैं उसी को परख कर तुमको पूरे नंबरों से पास कर दूंगा। और 70,000 रुपये हमें दे दोगे? हाँ हाँ दे दूंगा। तब ठीक है, विकास बोला। अपनी योजना पर अमल कब करोगे? कल। आज क्यों नहीं? आज रिहर्सल करेंगे। अच्छा ठीक है, ये बताओ मुझे क्या करना है? विकास ने पूछा। तेरा काम बड़ा ही मामूली है। तुझे इशारा मिलने पर नवजीवन नर्सिंग होम से वहां की एक एम्बुलेंस उठानी है और उसके साथ कैसीनो पहुंच जाना है। फिर उसी एम्बुलेंस को वापस नर्सिंग होम ले जाकर खड़ा करना है। यानी कि आज रात यहाँ मेरी कोई खास ज़रूरत नहीं है। एम्बुलेंस को एक बार चलाकर ट्राई करना होगा, वो तुम कर लेना। मैं जा रहा हूँ इकबालपुर, विकास ने कहा। इकबालपुर? वहाँ क्या है? वहाँ मेरे दूसरे सवाल का जवाब है। दूसरा सवाल? दूसरा सवाल मिल गया तुझे? हाँ, वकीलों ने आज ही चिट्ठी भेजी है दूसरे सवाल के बारे में। यानी पहले सवाल का जवाब दाखिल कर दिया तूने? हाँ खलीफा। Vikas Gupta fast passenger train के सेकंड क्लास के एक डिब्बे में बैठा हौले हौले सिगरेट के कश लगा रहा था। उसकी मंजिल थी इकबालपुर। दूसरे सवाल के बारे में जो चिट्ठी उसे मिली थी, उस चिट्ठी को वो कई बार पढ़ चुका था। उसमें उसे पहले सवाल का सही जवाब समय से देने के लिए बधाई दी गई थी और अगला सवाल ये पूछा गया था कि आजू बाजू बहने वाली नदी कहाँ थी और उसके सिरे पर क्या था। इस बार उसे एक क्लू भी दिया गया था कि बकौल उसके मामा दूसरे सवाल का हल ढूंढने के मामले में इकबालपुर की आबो हवा उसके लिए खुशगवार साबित हो सकती थी और इसी कारण वो इकबालपुर जा रहा था। मनोहर लाल से वो वादा करके आया था कि अगले दिन शाम को हर हाल में राजनगर में होगा। गाड़ी में ज़्यादा भीड़ नहीं थी। जिस डिब्बे में वो बैठा था उसमें उसके अलावा एक ही मुसाफिर और था जो उम्र में अधेड़ था और सूरत से देहाती लगता था, लेकिन संपन्न देहाती, ज़रूर कोई खाता पीता काश्तकार था वो। राजनगर स्टेशन पर विकास ने उसे प्लेटफॉर्म पर तब देखा था जब वो गाड़ी के हर डिब्बे के भीतर झांकता फिर रहा था। गाड़ी चलने से 1 मिनट पहले ही वो विकास वाले डिब्बे में सवार हुआ था। विकास को पूरा यकीन था कि सूरत से सीधा साधा लगने वाला वो देहाती उसी की फिराक में था। काफ़ी देर तक उसने प्रतीक्षा की कि वो बातचीत शुरू करेगा, लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो उसने खुद ही पहल करने का निश्चय किया। अपना सिगरेट का पैकेट निकालकर उसने देहाती की तरफ बढ़ाया और बोला, सिगरेट लेंगे आप? शुक्रिया। और उसने एक सिगरेट ले ली।
कोई साथ में हो तो सफ़र आसानी से कट जाता है, बातचीत शुरू करने के लिए विकास ने कहा। हाँ वो तो है, देहाती ने कहा। मैं इकबालपुर जा रहा हूँ। मैं भी वहीं जा रहा हूँ। आप इकबालपुर के इलाके से वाकिफ़ हैं? अरे मैं तो पैदा ही वहीं हुआ था। क्या अभी भी वहीं रहते हैं? हाँ, सारी उम्र वहीं गुजारी है। अच्छा, मैं तो पहली बार जा रहा हूँ। यानी तुम इकबालपुर के बारे में कुछ नहीं जानते? हाँ, यही समझ लीजिए। बस इतना जानता हूँ कि वो कृष्णा नदी के किनारे बसा एक गांव है। अच्छा, आप तो वहाँ के पुराने रहने वाले हैं, तो आप तो वहाँ की हर बात को जानते होंगे। हाँ, जानता हूँ, देहाती ने कहा। क्या आप वहाँ किसी ऐसी नदी को जानते हैं जो आजू बाजू बहती हो? देहाती थोड़ा सक पकाया। आजू बाजू बहती हो मतलब? मतलब ये कि जैसे आमतौर पर नदियां अपने दो किनारों के बीच ऊपर से नीचे को बहती हैं, वैसे क्या कोई नदी या नदी का कोई हिस्सा वहां पर ऐसा है जो ऊपर से नीचे बहने की बजाय एक किनारे से दूसरे किनारे की तरफ बहता हो? ये तुम कैसी अजीब सी बात कर रहे हो बाबू साहब। मेरी बात अजीब तो है, लेकिन शायद हो सकता है किसी तरीके से ऐसा होना मुमकिन हो। देहाती के माथे पर बल पड़े, जैसे वो दिमाग पर बहुत जोर दे रहा हो। शायद ऐसी किसी नदी के बारे में मैंने कभी सुना तो है किसी से। कब और कहाँ? पिछले साल, साल के शुरू के दिन थे वो। वहाँ इकबालपुर में ही एक सराय है, उसके ढाबे में दारू के रसिया मल्लाह इकट्ठे होते हैं। वहाँ मैंने एक आदमी से ऐसी आजू बाजू बहने वाली नदी के बारे में सुना था। कौन था वो आदमी? क्या कोई लोकल था? हाँ। फिर तो आप उसे जानते होंगे। हाँ, जानता तो हूँ। कौन है वो? उसका असली नाम तो मुझे नहीं पता, लेकिन लोग उसे अष्टावक्र कहते हैं। अष्टावक्र? ये तो बड़ा अजीब सा नाम है। हाँ, अजीब तो है साहब, लेकिन उसके लिए एकदम सही है। असल में उसके जिस्म का हर अंग आड़ा तिरछा है। क्या हाथ, क्या पांव, क्या मुंडी, सब कुछ टेढ़ा है। इसीलिए उसका नाम अष्टावक्र पड़ गया है। उसे दारू बहुत जल्दी चढ़ जाती है और नशे में जब वो बहकता है तो उस आजू बाजू बहने वाली अनोखी नदी के बारे में जरूर कुछ बोलता है। हालांकि उसकी बात पर यकीन कोई नहीं करता। अच्छा, उस सराय का नाम क्या है? उसका नाम तो कुछ नहीं है, लेकिन वैसी वो एक ही सराय है जो नदी के किनारे खड़ी एक पुरानी टूटी फूटी हवेली में चलती है। वो हवेली कभी दाऊदयाल शुक्ला नाम के राजनगर के एक व्यापारी की मिल्कियत थी, जो देहाती आबो हवा का आनंद लेने के लिए कभी कभी वहां आया जाया करता था। अब नहीं आता वो आदमी वहां? विकास ने सवाल किया। ना, अब तो सालों हो गए मेरे ख्याल से उसे इकबालपुर में कदम रखे। विकास के मन में विचार घुमड़ने लगे। क्या ये सिर्फ एक इत्तेफाक था कि सफर में यूं मिला एक देहाती उसके मामा के नाम को जानता था, उसकी हवेली के बारे में जानता था और वहां उसने किसी लोकल आदमी से आजू बाजू बहने वाली नदी का जिक्र भी सुना हुआ था।
या फिर इस इत्तफाकिया मुलाकात के पीछे भी मिसेज सानू माया तमंग और उसके प्यारे बेटे का हाथ था। एक बार के लिए उसने सोचा कि उस देहाती से पूछे कि क्या वो उन दोनों नेपाली माँ बेटे को भी जानता था, लेकिन फिर उसने खामोश रहना ज़्यादा बेहतर समझा। अचानक देहाती ने पूछा, तुम इकबालपुर में रहोगे भी? शायद हो सकता है रहना पड़े, विकास ने सावधानी से कहा। तुम्हारा वहां कोई सगे वाला रहता है क्या? नहीं तो फिर तो तुमको उस सराय के ही एक कमरे में रहना पड़ेगा, क्योंकि और तो कोई रहने लायक जगह वहां पर है नहीं। तभी गाड़ी एक छोटे स्टेशन पर रुकी। देहाती ने मुस्कुराकर विकास की तरफ देखा और फिर उठकर बाहर की तरफ बढ़ गया। डिब्बे से नीचे उतरने के बाद कुछ देर तक वो विकास को प्लेटफॉर्म पर नजर आया और फिर उसकी निगाहों से ओझल हो गया। विकास को पूरा यकीन था कि वो लौटकर वापस नहीं आने वाला, और वैसा ही हुआ। यानी कि वो देहाती उसके साथ यूं ही इत्तेफाक से सफ़र नहीं कर रहा था, वो एक खास मकसद से वहां आया था। अब क्या खेल खेल रहे थे वो दोनों नेपाली माँ बेटे? नदी के बारे में जानकारी यूं थाली में परोसकर उसके सामने पेश करने के पीछे असल में क्या मकसद रहा होगा उनका? ज़रूर इस तरीके से वो उसे अपने किसी षड्यंत्र के घेरे में लाने के ख्वाहिशमंद थे। वो उसे किन्हीं ऐसे हालात के हवाले देखना चाहते थे जिनमें वो ज़्यादा आसानी से उसका तिया पांचा कर सकते हों। ज़रूर यही बात थी। यानी कि जो चारा उसकी आंखों के सामने लहराया जा रहा था उसे उसने नहीं निगलना था। अब एक सवाल और था, क्या नेपाली माँ बेटे ये जानते थे कि ये आजू बाजू बहने वाली नदी क्या बला थी और उसके सिरे पर क्या था? शायद ना जानते हों। शायद वो भी उसी के माध्यम से उस रहस्य तक पहुंचने की फिराक में हों, और शायद इसी कोशिश में उन्होंने उस देहाती को उसके मत्थे मढ़ा हो जो बातों बातों में ये भी जता गया था कि इकबालपुर में वो अपने मामा की हवेली में चलती सराय में ही ठहरे। इसी सारी उधेड़बुन में फंसा वो इकबालपुर जा पहुंचा। वहां पर अष्टावक्र को तलाश करने में उसे कोई दिक्कत नहीं हुई। वो नदी के किनारे बने एक कॉटेजनुमा मकान में रहता था और उसका मकान सराय से मुश्किल से 2 फरलांग दूर था। वो उसके मकान पर उससे मिलने जा पहुंचा। उसके कॉटेज में 2 कमरे थे। अष्टावक्र ने उसे सामने वाले कमरे में बिठाया। पिछले कमरे का दरवाज़ा खुला था, लेकिन उसके ऊपर एक पर्दा पड़ा था जिसे हवा का झोंका अक्सर हिला जाता था। विकास ने बड़े ही आत्मीय स्वर में कहा, मैं शहर से आया हूँ। मैंने सुना है कि आप ऐसी नदी के बारे में जानते हैं जो आजू बाजू बहती है। अष्टावक्र ने कोई उत्तर नहीं दिया। आंखें मूंदे वो ऊँघता सा बैठा रहा। जनाब, मैं कह रहा था कि, इससे पहले कि विकास की बात पूरी होती वो बोला, आप चाय पिएंगे? जी नहीं, पानी एक गिलास पी लूंगा। मैं अभी लाता हूँ। अष्टावक्र अपनी जगह से उठा और मेंढक की तरफ फुदकता हुआ बीच के दरवाजे पर पहुंचा। फिर पर्दा हटाकर वो पिछले कमरे में चला गया। पिछले कमरे में रोशनी थी, इसका आभास तो पर्दे में से भी विकास को मिल रहा था, लेकिन जब पर्दा हटा तो अंदर की रोशनी में पड़ी एक बड़ी ही अजीब चीज विकास को दिखाई दी। एक तिपाई पर एक नया नकोर चमचमाता हुआ टेलीफोन वहां रखा हुआ था। टेलीफोन और उस झोंपड़े में, इस गरीब से आदमी के पास। तभी अष्टावक्र पानी लेकर लौट आया। विकास ने पानी पिया और खाली गिलास को फर्श पर रख दिया। हाँ, तो मैं पूछ रहा था कि आप आजू बाजू बहने वाली नदी के बारे में क्या जानते हैं? क्या वाकई ऐसी कोई नदी है? हाँ, है तो सही। आपने अपनी आंखों से देखी है? कई बार, लेकिन कोई साला मेरी बात पर यकीन ही नहीं करता। सब कहते हैं कि मैं नशे में बहकता हूं और अनाप शनाप बकता हूं। मेरी बात पर कोई यकीन ही नहीं करता। क्या इस वक्त आप नशे में हैं? विकास ने पूछा। बिल्कुल नहीं, लेकिन फिर भी आप ऐसा कह रहे हैं कि आपने ऐसी अनोखी नदी अपनी आंखों से देखी है, तो फिर इस बात का नशे से तो कोई रिश्ता हुआ ही नहीं। हाँ बिल्कुल, अष्टावक्र ने कहा। देखिए जनाब, मुझे आपकी बात पर पूरा यकीन है। क्या आप वो नदी मुझे दिखा सकते हैं? दिखा तो सकता हूं, लेकिन देखिए, मैं आपसे फोकट में ये काम करने को नहीं कह रहा। मैं आपको इसके लिए अच्छा खासा पैसा दूंगा। वो तो ठीक है, लेकिन। लेकिन क्या? कुछ नहीं। और इतना कहकर वो फिर से अपनी छाती पर सिर लटकाकर आंखें मूंद कर ऊँघने लगा। मन ही मन विकास ने उसे दर्जन भर गालियां दी, लेकिन फिर भी सब्र की मूर्ति बना बैठा रहा। काफी देर बाद अष्टावक्र की तंद्रा भंग हुई। वो अपनी जगह से उठा और कोने में पड़े लकड़ी के एक संदूक में से उसने एक मैला कुचैला फटा पुराना नक्शा निकाला, फिर उसे मेज पर फैला दिया। ये नदी है, नक्शे पर एक जगह उंगली रखता हुआ वो बोला, और ये यहाँ पर ये मेरा घर है जहाँ आप इस वक्त बैठे हैं। यहाँ से करीब 100 गज दूर एक चौड़ा सोता बहता है जो यहाँ बने एक पुल के करीब नदी से आकर मिलता है। बस पुल के करीब ही नदी आजू बाजू बहती है। हमेशा हमेशा कैसे बहेगी साहब? इतना अंधेर हो जाएगा तो प्रलय नहीं आ जाएगी? ऐसा दिन में सिर्फ एक बार होता है, रात के ठीक 2:30 बजे। हर रात को 2:30 बजे? हाँ, मैंने कई बार देखा है। उस वक्त ठीक 2:30 बजे होते हैं जब यहाँ पर पुल के पास नदी आजू बाजू बहने लगती है। अच्छा ये बताइए, पहली बार आपने ये अनोखा नज़ारा कैसे और कब देखा था? मेरा मतलब आप इतनी रात गए वहां क्यों गए थे?
मछलियां पकड़ने गया था। इस उम्र में नींद तो आती नहीं ज्यादा, फिर दिन क्या और रात क्या। मैं अपनी डोंगी पर सवार था। अचानक मैं क्या देखता हूं कि मेरी डोंगी धारा के साथ बहने की बजाय एक किनारे से दूसरे किनारे की तरफ बहने लगी। मैं घबरा गया। फिर मैंने पानी की तरफ झांका तो मैं हक्का बक्का रह गया। पानी दो किनारों के बीच ऊपर से नीचे बहने की बजाय एक किनारे से दूसरे किनारे की तरफ जा रहा था। जब मैंने अगले दिन लोगों से इस बारे में कहा तो लोग कहने लगे कि मैंने सपना देखा था। कोई बोला मैं नशे में बहक रहा था, कोई बोला ये कोई प्रेत लीला थी, जबकि हकीकत में इनमें से कोई भी बात नहीं थी। रात के ठीक 2:30 बजे हर रोज ऐसा ही होता है। मैंने उसके बाद दर्जनों बार वो नज़ारा देखा है। आप मुझे वो नज़ारा दिखा सकते हैं आज ही रात? हाँ, बिल्कुल दिखा सकता हूँ। तो ठीक है, मैं रात को 2 बजे यहाँ आ जाऊँगा, आप तैयार मिलिएगा। ठीक है, मैं बिल्कुल तैयार मिलूंगा। विकास जाने के लिए खड़ा हो गया और अष्टावक्र उसे दरवाजे तक छोड़ने आया। वहां से विकास सराय में पहुंचा और उसने वहां एक कमरा ले लिया। फिर वो ये सोचते हुए रात होने का इंतजार करने लगा कि आखिर अष्टावक्र के घर में बिल्कुल नया टेलीफोन क्या कर रहा था। रात को 8 बजे विकास चोरों की तरह सराय से निकला और पेड़ों और झाड़ियों की ओट में छिपता छिपाता वापस अष्टावक्र के कॉटेज के सामने पहुंच गया। वहां एक पेड़ पर चढ़कर वो बैठ गया और फिर शुरू हो गया एक लंबा इंतजार। करीब 1 घंटे के बाद उसने एक साय को कॉटेज के दरवाजे पर पहुंचते देखा। उसने दरवाजे पर दस्तक दी और अष्टावक्र ने आकर उसके लिए दरवाज़ा खोला। जब वो अंदर घुस रहा था तो विकास को उसका चेहरा साफ नजर आया। ये लेख बहादुर तमंग था। जरूर अष्टावक्र ने नए लगे टेलीफोन से कॉल करके उसे वहां बुलाया था। विकास चुपचाप पेड़ से नीचे उतरा और नदी के किनारे पहुंच गया। फिर वो उस दिशा में बढ़ा जहां पर अष्टावक्र ने पुल बताया था। पुल के करीब पहुंचकर वो रुक गया। फिर उसने बहुत ही बारीकी से नदी के उस भाग का मुआयना किया। फिर उसने अपने कपड़े उतारे और नदी में छलांग लगा दी। वो एक बहुत ही अच्छा तैराक था और सांस रोककर पानी के नीचे डुबकी लगाने का उसे खास अभ्यास था। वो करीब 2 मिनट तक पानी की सतह के नीचे रहा और फिर उसका सिर पानी से बाहर आया। फिर वैसी ही डुबकी उसने पहले वाली जगह से 10 गज आगे लगाई। फिर वो पानी से बाहर निकलकर किनारे पर पहुंच गया, अपना बदन सुखाया, कपड़े पहने और वापस सराय की तरफ चल दिया। आधे घंटे के बाद वो फिर से पुल के पास मौजूद था। इस बार उसके पास एक मोटी मजबूत नायलॉन की रस्सी का एक लच्छा था और सन की बारीक सुतली थी। उसने रस्सी के एक सिरे को नदी के किनारे उगे पेड़ों में से एक के साथ कसकर बांध दिया। फिर लच्छे को इतना खोलकर फैलाना शुरू किया कि रस्सी किनारे के करीब पानी की सतह से नीचे तक पहुंच जाती। बाकी के लच्छे को उसने सुतली के साथ बांध दिया और बांधा हुआ लच्छा पानी में डूब जाने दिया। यूं रस्सी बांधने की जगह उसने अपने पहले फेरे में नदी में मारी डुबकियों से हासिल नतीजे के आधार पर चुनी थी। अब तक 10 बजने वाले थे। उसने अपनी घड़ी पर नजर डाली और वापस सराय की तरफ चल दिया।
अष्टावक्र की डोंगी नदी में हौले हौले हिचकोले खाती हुई आगे नदी और पुल के नीचे से गुजरी। डोंगी में उसके साथ विकास गुप्ता भी मौजूद था। उस वक्त चारों तरफ सन्नाटा छाया था और चांद की रोशनी में नदी का पानी पिघली हुई चांदी जैसा लग रहा था। जब डोंगी किनारे के करीब पहुंची तो उसे स्थिर करने के लिए अष्टावक्र ने एक हाथ ऊपर उठाकर एक पेड़ की पानी से ऊपर तक लटक आई एक शाख को थाम लिया। क्या टाइम हुआ है? उसने पूछा। 2:25, विकास ने बताया। बस अब टाइम होने ही वाला है। अब किसी भी पल ये नदी अपने इस किनारे से उस किनारे की तरफ बहने लगेगी। विकास ने अपनी नज़रें पानी की सतह पर टिका दी। अचानक बिना किसी पूर्व चेतावनी के खामोशी से सीधे बहते नदी के पानी में एक हलचल हुई और विकास को साफ साफ यूं लगा जैसे वो परले किनारे की तरफ बहने लगा हो। पानी बड़े ही वेग से दूसरे किनारे की तरफ जा रहा था और उसी पल अष्टावक्र का दूसरा हाथ पेड़ की शाख पर पड़ा और वो शाख के सहारे यूं ऊपर को उचका कि डोंगी से पूरा बाहर उठ गया। डोंगी के उसकी ओर के सिरे से उसका वजन हटते ही वो सिरा एकदम ऊपर को उछला और विकास को लिए लिए डोंगी उलट गई। अष्टावक्र किसी लंगूर की तरह पेड़ की शाख के साथ झूला और फिर किनारे पर जाकर टपका। बिना घूमकर पीछे देखे वो सामने को लपका और अंधेरे में गायब हो गया। विकास को डोंगी के उलटने की तो पूरी उम्मीद थी, लेकिन लंगूरों को भी मात करने वाली जो हरकत अष्टावक्र ने की थी वो उसके लिए हैरान करने वाली थी। बहरहाल वो अपने अंजाम के लिए पूरी तरह से तैयार था। अब इससे पहले कि पानी अपने बहाव के साथ उसे परले किनारे की ओर बहा ले जाता, उसने जल्दी से पानी में एक डुबकी लगाई और उस तरफ हाथ पैर मारने लगा जहां उसने सुतली के साथ बंधा नायलॉन की रस्सी का लच्छा डुबोया था। लच्छा हाथ में आते ही उसने चैन की सांस ली। फिर उसने सुतली को उमेट कर तोड़ दिया और लच्छे को फैलकर खुल जाने दिया। मजबूती से रस्सी को थाम कर उसने खुद को पानी के बहाव के हवाले कर दिया। जैसे जैसे वो आगे बढ़ता जाता था रस्सी को ढील देता जाता था। पानी में डूबता उतराता वो काफी देर तक बहता रहा, लेकिन उसने रस्सी को अपने हाथ से छूटने नहीं दिया। उस वक्त वो रस्सी नहीं, उसकी जीवन रेखा थी। फिर जैसे एकाएक नदी में वो हलचल शुरू हुई थी, वैसे ही एकाएक सब शांत भी हो गया। विकास ने पानी से बाहर सिर निकाला और चारों तरफ देखा। हर तरफ घुप अंधेरा था। उसने हाथ में थमी रस्सी को टटोला तो पाया कि मुश्किल से 2 गज रस्सी उसके हाथ में बाकी थी। उसने चैन की सांस ली और अंधेरे में देखने की कोशिश करने लगा। कुछ पल बाद उसने देखा कि वो उस वक्त एक चौकोर गुफा में था। गुफा नदी का उधर वाला किनारा काटकर बनाई गई मालूम होती थी और वो आधी पानी की सतह से नीचे थी तो आधी सतह से ऊपर। गुफा का जो भाग पानी की सतह से नीचे था उसके मुहाने पर एक लोहे का फाटक लगा हुआ था, जिसको खोल देने की सूरत में ही नदी का पानी गुफा में दाखिल होता था।
यानी जैसे ही वो फाटक खोला जाता था, नदी का पानी बड़े ही वेग से गुफा में दाखिल होता था और गुफा के पानी से भर जाने पर बाहर नदी पर ऐसा मालूम होता था जैसे वो अचानक एक किनारे से दूसरे किनारे की तरफ बहने लगी हो। अच्छा, तो ये था आजू बाजू बहने वाली नदी का रहस्य, विकास होठों ही होठों में बुदबुदाया। फिर उसने गुफा की तरफ ध्यान दिया जो कि आजू बाजू बहने वाली नदी के सिरे पर थी। गुफा के परले सिरे पर जो पानी से बाहर था, ऊपर की तरफ जाती हुई सीढ़ियां दिखाई दे रही थीं। उन सीढ़ियों के आगे एक पतला गलियारा था जिसमें से मध्यम सी रोशनी गुफा में दाखिल हो रही थी। गुफा की पिछली दीवार के साथ सीढ़ियों के बाजू में एक टेबल रखी थी और उसके ऊपर ब्रेड के आकार का एक लकड़ी का बॉक्स रखा था। पानी में तैरते हुए वो गुफा के सूखे हिस्से तक पहुंचा और वहां से बक्सा उसने हाथ में उठा लिया। उसे पूरा यकीन था कि उस गलियारे के दूसरे सिरे पर उसके बाहर निकलने के इंतजार में लेख बहादुर तमंग बैठा होगा। निश्चय ही वो जानता था कि पानी के बहाव के साथ गुफा में बहकर आने वाले व्यक्ति के लिए वहां से बाहर निकलने का इकलौता रास्ता वो सीढ़ियां और वो गलियारा ही थे। लेकिन वो नेपाली ये नहीं जानता था कि विकास के हाथ में थमी रस्सी उसे उसी रास्ते से वापस बाहर ले जा सकती थी जिस रास्ते से वो वहां आया था। वो रस्सी ही थी जो नेपाली माँ बेटे की उम्मीदों पर पानी फेरने वाली थी, वरना उस मकबरे जैसी गुफा में उसकी लाश पड़ी पड़ी सड़ जाती और किसी को कानों कान खबर भी नहीं होती। पहली बात तो किसी को पता ही नहीं था कि वो अष्टावक्र के साथ उसकी डोंगी में बैठकर नदी में उतरा था, और अगर पता लग भी जाता तो अष्टावक्र बड़ी ही मासूमियत से कह देता कि एक्सीडेंट हो गया, डोंगी उलट गई, मुसाफिर डूब गया और वो बच गया और किस्सा खत्म। उसने जल्दी से अपनी कमीज के दो बटन खोलकर बक्से को गिरहबान में डाल लिया और वापस पानी में आगे बढ़ गया। जब पानी उसके सिर के ऊपर पहुंचने लगा तो उसने सांस रोक ली और रस्सी को पूरी ताकत से अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया। रस्सी खींचती गई और वो पानी में गुफा से बाहर उठता गया। अंत में जैसे कई सदियां बीत जाने के बाद नदी में उसका सिर एक बार फिर से पानी की सतह से बाहर निकला। पौ फटने के समय वो रेलवे स्टेशन पर था। उसने पता कर लिया था कि सुबह 7 बजे वहां से राजनगर के लिए गाड़ी जाती थी। स्टेशन मास्टर के ऑफिस में फोन लगा हुआ था। उसने एक लोकल कॉल करने की इजाज़त मांगी जो उसे मिल गई। जब ऑपरेटर लाइन पर आया तो उसने कहा, सराय से थोड़ा दूर नदी के किनारे एक कॉटेज है जिसमें नया नया फ़ोन लगा है, मुझे उसका नंबर नहीं पता। जी हाँ, उसका नंबर 22 है, वो एक हफ्ते के लिए टेम्परेरी कनेक्शन लगा है, ऑपरेटर ने बताया। प्लीज़ मुझे उस नंबर पर बात करवा दीजिए। होल्ड कीजिए। कुछ पल बाद उसके कान में अष्टावक्र की आवाज़ पड़ी। विकास ने रिसीवर में कहा, अबे ओ आड़े तिरछे, मैं पाताल लोक से बोल रहा हूँ, विकास गुप्ता। पहचान लिया? शाबाश। वो नेपाली छोकरा कहाँ है? अरे भाई वही जिसको लेख बहादुर तमंग के नाम से जाना जाता है, जिसने तुझे टेलीफोन लगवा कर दिया था और फिर मुझे नदी में डुबो आने के लिए भेजा था।
नहीं है? कोई बात नहीं, जब मिले तो पहले तो उसे मेरी नमस्ते कहना, फिर कहना कि गुफा में जो बक्सा था उसमें से मुझे अपने मामा की वकील की शाबाशी वाली चिट्ठी और 20,000 रुपये इनाम के तौर पर मिले हैं। और ये भी कहना कि विकास गुप्ता को बड़ा अफसोस है कि वो सीढ़ियों के रास्ते गुफा से बाहर निकलकर उस नेपाली की ख्वाहिश पूरी नहीं कर सका। वैसे वो हैरान तो बहुत होगा कि मैं गुफा से बाहर निकला तो कैसे निकला। तो बेटे झोल झाल, अगर तू नदी पर वहां वापस जाएगा जहां तूने मुझे डोंगी में डुबाने की तैयारी की थी, तो वहां तुझे किनारे के पेड़ के साथ एक लंबी, बहुत लंबी रस्सी बंधी दिखाई देगी। उस रस्सी को देखते ही तू समझ जाएगा कि सीढ़ियों पे जाए बिना मैं गुफा से बाहर कैसे निकला। और फिर यही बात अपने उस नेपाली आका को भी समझा देना और मेरी नमस्ते कहना बिल्कुल मत भूलना। इतना कहकर विकास ने फोन बंद कर दिया। इससे आगे की कहानी के लिए सुने सुरेंद्र मोहन पाठक के उपन्यास 12 सवाल का भाग 2।